Good morning everyone, hope you all must be doing great. Last lecture में हम लोग बातें कर रहे थे अमेंडमेंट रिलेटेड टू सैलरी, और मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया। सैलरी में दो अमेंडमेंट थी, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है सैलरी के बारे में। उससे पहले residential property again was an important amendment. Next chapter हम लोग PGBP की अमेंडमेंट के बारे में बातें करेंगे। मैं हूं पेज नंबर 16 पर, तो विल टॉक अबाउट PGBP। छोटी छोटी amendments हैं, इंपॉर्टेंट है बट बहुत छोटी amendments हैं, बहुत जल्दी कवर हो जाएंगी। हाँ, इससे पहले एक चैप्टर हो गया हाउस प्रॉपर्टी, उसमें अमेंडमेंट नहीं है, ठीक है। हाउस प्रॉपर्टी में कोई अमेंडमेंट नहीं है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी हाउस प्रॉपर्टी में, there is no amendment as such. हम लोग एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, uh, हम लोग आगे एक चैप्टर पढ़ेंगे लास्ट में, बिल्कुल चैप्टर मैंने आपको रेफरेंस भी दिया था कि एक ऑल्टरनेटिव स्कीम आई है फॉर इंडिविजुअल एंड HUF, कि एक ऑल्टरनेटिव स्कीम है कि वहां पर आप स्लैब रेट थोड़े कम है, 2.5 लाख के स्लैब रेट चलते हैं वहां पर, 2.5 लाख तक निल है, फिर 2.5 लाख तक 5% है, फिर अगले 2.5 लाख तक 10%, इस तरह की बातें होंगी। मैं बताऊंगा अभी आपको एक दो लेक्चर्स के बाद, बिल्कुल लास्ट में आएगा। वहां पर हम बातें करेंगे कि अगर आपको वो रिड्यूस्ड स्लैब रेट्स में जाना है तो कुछ सेक्शंस, कुछ डिडक्शंस या कुछ एग्जम्पशंस आपको फॉरगो करनी पड़ेंगी। फॉरगो का मतलब है कि सेक्रीफाइस करनी पड़ेंगी, ये कंडीशनल है वो बहुत, कि अगर आप ऐसे रिजीम में उस टैक्स स्ट्रक्चर में जाना चाहते हैं आप, तो आपके लिए कुछ डिडक्शंस नहीं होंगी। तो वहां पर मैं बातें करूंगा कि अगर कोई व्यक्ति है, there is an individual who opts for new tax slab rates के हिसाब से, ऑल्टरनेटिव है, ऑप्शनल है वो, अगर आप वहां पर जाते हैं तो आपको हाउस प्रॉपर्टी की डिडक्शन नहीं मिलती। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की हम लोग 2 लाख रुपीस तक, सेक्शन 24B आपको याद होगा, 24B इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग में, इनकेस अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो आप उस पर 2 लाख रुपीस तक क्या इंटरेस्ट की डिडक्शंस ले लेते हैं, ठीक है। आज भी वो डिडक्शन है, ऐसा नहीं कि वो खत्म हो गई है, नहीं, still it exist, but in case अगर आप नए टैक्स स्कीम में जा रहे हैं तो आपको वो डिडक्शन नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इतनी सी बात है। एक्चुअली वो हाउस प्रॉपर्टी की अमेंडमेंट नहीं है, वो अमेंडमेंट, वो जो नया टैक्स स्कीम आई है वो वहां पर चीजें लिखी हुई है, तो मैं उसको अलग से ही डिस्कस करूंगा। लास्ट चैप्टर मैंने उसके लिए डेडिकेटेड किया हुआ है, तो विल डिस्कस ओवर देयर। तो otherwise there is no amendment in house property, ठीक है। Okay, now coming to PGBP। PGBP में क्या क्या amendments है देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा था बहुत छोटी छोटी amendments है, बहुत जल्दी कवर होंगी।
सेक्शन 32 एडी इन्वेस्टमेंट अलाउंस का होता था, ठीक है। आपको याद होगा कि कुछ स्टेट्स हैं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, बिहार, उन स्टेट्स में गवर्नमेंट ने कहा कि हम कुछ एरियाज नोटिफाई कर रहे हैं, ठीक है, पूरी स्टेट नहीं, पूरी, पूरी स्टेट में कुछ पर्टिकुलर एरियाज को गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया था। और गवर्नमेंट ये कहती थी कि अगर यहाँ पर आप अपनी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाते हैं तो हम आपको एडिशनल डेप्रीसिएशन भी देंगे, एक्स्ट्रा 35% होता था, और एक इन्वेस्टमेंट अलाउंस भी मिलेगा। सेक्शन 32 एडी, पहले एडिशनल डेप्रीसिएशन की 2 मिनट में बातें कर लेता हूं, पहले 32 एडी की बातें करूंगा। तो आपसे ये कहा जाता था कि अगर वो बैकवर्ड स्टेट, बैकवर्ड एरियाज में, ठीक है, in case there is an state Andhra Pradesh, Bihar, Telangana and West Bengal, और उसमें कुछ पर्टिकुलर बैकवर्ड एरिया नोटिफाई किया गया, वहां पर अगर आप प्लांट एंड मशीनरी लगाते हैं तो आपको 15% का इन्वेस्टमेंट अलाउंस मिलेगा, 15% का इन्वेस्टमेंट अलाउंस मिलेगा। Now 32 AD is now inoperative, अब नहीं मिलेगा, ठीक है। इनकेस अब असेसी 1/4/2021 या उसके बाद अगर वहां पर प्लांट मशीनरी लगाए तो there is no investment allowance, ठीक है। एक बार मैं रीड करूं। Manufacturing industry set up in the notified backward areas of specified state. तो कुछ स्पेसिफाइड स्टेट्स थी, आंध्र प्रदेश, बिहार, तेलंगाना एंड वेस्ट बंगाल, इन स्टेट्स के कुछ नोटिफाइड एरियाज। तो इन लोगों को पहले 15% जितना भी वो प्लांट मशीनरी लगाते थे, डेप्रीसिएशन तो मिलता ही था, एडिशनल डेप्रीसिएशन भी मिलता था 35%, और ओवर एंड अबव 15% का इन्वेस्टमेंट अलाउंस मिलता था। तो जो 15% का इन्वेस्टमेंट अलाउंस मिलता था वो अब खत्म कर दिया है, now it is not available. तो पहले क्या होता था, ओल्ड प्रोविजन क्या थे, 15% इन्वेस्टमेंट अलाउंस मिलता था, now there is no such deduction, 15% वगैरह का कोई डिडक्शन अब नहीं है। तो मैं ये कह सकता हूं कि 32 एडी अब इनऑपरेट हो गया है, ठीक है, it's, it has become inoperative. दूसरा, एक्चुअली ये डेप्रीसिएशन का पार्ट है तो मैंने इसी में कवर किया है। एडिशनल डेप्रीसिएशन मिलता था 35%, अब 35% नहीं मिलेगा इनको। जो बाकी लोग एडिशनल डेप्रीसिएशन लेते थे 20%, इन लोगों को भी अब वही मिलेगा, ठीक है। तो now there is no additional depreciation तो है, बट 35 रेट नहीं रहेगा, 20 रहेगा, जो सबके लिए रहता है वही नॉर्मल रेट चलेगा। क्योंकि ये सेक्शन जब आया था तो ये सेक्शन था 1 अप्रैल 2015 से लेकर 31 मार्च 2020 के बीच में, अगर आप इस पीरियड में आप प्लांट मशीनरी इंस्टॉल करते हैं तब आपको डिडक्शन मिलती थी। Now there is no such deduction now. 32 AD investment allowance नहीं है, एडिशनल डेप्रिसिएशन 35% नहीं है। एडिशनल डेप्रिसिएशन अगर आपको प्लांट मशीनरी लगानी है तो आपको नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलेगा, एडिशनल भी मिलेगा, बट 20 जो बाकी लोगों को मिलता है, बाकी स्टेट्स में मिलता है, वही मिलेगा 20%। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। एक छोटी सी बात है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर किसी ने लेट्स से प्रीवियस ईयर 1920 में, जो लास्ट ईयर था, प्रीवियस ईयर 1920 में फॉर एग्जाम्पल मिस्टर ए ने प्लांट एंड मशीनरी यहां पर इंस्टॉल की और वो 180 डेज से 180 डेज से कम के लिए यूज हुई, तो आपको पता है हाफ डेप्रीसिएशन मिलता था और एडिशनल डेप्रीसिएशन भी हाफ ही मिलेगा। कितना मिलता मिलेगा इनको 1920 में कितना मिला होगा? नॉर्मल जो लगता है 20 लगता है, बट बैकवर्ड स्टेट्स के लिए 35 बोला गया था, तो इनको 35 मिलना चाहिए था, बट क्योंकि वो 180 डेज से कम हुआ तो 35 का आधा मिलेगा। कितना मिल, मिला होगा 1920 में? 17.5%। अब क्वेश्चन ये है कि प्रीवियस ईयर 2021 में, प्रीवियस ईयर 2021 के लिए अब जो भी आप नई मशीन्स वगैरह लगाओगे, एक तो उस पर इन्वेस्टमेंट अलाउंस नहीं मिलेगा, 15% का जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस मिलता था 32 एडी में वो नहीं मिलेगा। दूसरा एडिशनल डेप्रीसिएशन कितना मिलेगा? 20%, ठीक है, 20%। बट सर क्वेश्चन ये है कि जो पुरानी मशीन आ रही है, क्योंकि लास्ट ईयर हमने वो परचेज की थी, पुट टू यूज हुई थी 180 डेज से कम, तो हमने हाफ डेप्रीसिएशन लिया था, तो उसका आप सेकेंड हाफ अब अभी ले सकते हो 17.5%। तो उसके लिए आप 17.5% ले सकते हो, क्योंकि इसका 17.5 पहले लिया था और ये 35 एडिशनल डेप्रीसिएशन के लिए एलिजिबल था। तो आप नेक्स्ट ईयर ऐसी मशीन का जो लास्ट ईयर से चली आ रही है उसके लिए 35 हो सकता था, तो 17.5 पहले ले लिया, 17.5 अब ले सकते हैं। बट हाँ, अगर आपने कोई नई दूसरी मशीन इंस्टॉल की होती प्रीवियस ईयर 2021 में ही, लास्ट ईयर से इसका कोई कनेक्शन नहीं था, इसी साल अगर नई मशीन होती तो उसके ऊपर अब 20% ही मिलेगा एडिशनल डेप्रीसिएशन, जैसे बाकी लोगों को मिलता है, और कोई इन्वेस्टमेंट अलाउंस नहीं होगा। क्लियर हो गया? तो दिस इज एन अमेंडमेंट 32 एडी। ठीक है, नेक्स्ट है सेक्शन 35 में अमेंडमेंट आई है, और 35 आपको पता है कि काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन रहता है हमेशा, एग्जामिनर का फेवरेट सेक्शन में से एक सेक्शन 35 है। आपको अक्सर जब PGBP के क्वेश्चंस आते हैं तो 35 की भी एक दो एडजस्टमेंट्स आ जाती हैं।
सेक्शन 35 में क्या होता है? साइंटिफिक रिसर्च। एक तो होता है in house research. In house का मतलब होता है जो आप अपने business related research carry out कराते हैं। एक होता है आउटसाइड रिसर्च। आउटसाइड रिसर्च का मतलब होता है जब आप डोनेशन देते हैं किसी रिसर्च एसोसिएशन में, किसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में, आईआईटी में, नेशनल लेबोरेटरी में, ठीक है, बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे टाटा मेमोरियल इंस्टीट्यूट है, ठीक है, और भी बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, बजाज का रिसर्च इंस्टीट्यूट है। तो इनकेस अगर आप वहां पर पैसे देते हैं तो that is called outside research, that is a that is a contribution, it's a kind of donation. आपको पता था सेक्शन 35 में इसकी भी डिडक्शन मिलती है। और वहां पर हमने देखा था कि अगर ये साइंटिफिक रिसर्च के लिए दिया जाए तो 150% डिडक्शन होती थी, वेटेड डिडक्शन 150%। तो क्या होता था, 150% डिडक्शन होती थी। अगर आपने फॉर एग्जांपल 1 लाख रुपीस की डोनेशन दी है, वहां पे कंट्रीब्यूट किया है टू साइंटिफिक रिसर्च, तो आपको 1.5 लाख की डिडक्शन मिला करती थी। मेरे ख्याल से ये बातें याद होंगी सबको, ठीक है, जिन लोगों ने पहले लेक्चर्स किए हुए थे, ठीक है, जिन लोगों ने लास्ट ईयर तक का पढ़ा हुआ था उन लोगों को बातें पता होंगी। हाँ, जिन लोगों ने इसी साल के लिए पढ़ाई करी है तो उनको तो 150% वाली बातें नहीं पता होंगी, उनको तो 100% ही पता होगा, ठीक है, क्योंकि अब ये डिडक्शन, वेटेड डिडक्शन खत्म हो गई है, now it is only 100%, ठीक है। तो ये अमेंडमेंट है। एक्चुअली ये इस साल की अमेंडमेंट नहीं है, ये फाइनेंस एक्ट 2018 में ही बता दिया गया था कि जो वेटेड डिडक्शन है हम इसको over the period of time, एक पीरियड के बाद खत्म कर देंगे। तो बताया गया था कि 31 मार्च 2020 तक ही डिडक्शन है, सनसेट क्लॉज था। सनसेट समझते हो, सूरज डूबना, सनसेट मतलब इसका जो इफेक्ट था बस 31 मार्च 2020 तक था, उसके बाद नहीं चलेगी कोई भी वेटेड डिडक्शन। यानी कि आज जब आप डोनेट करते हैं फॉर साइंटिफिक रिसर्च, जहां जहां पर 150% हुआ करता था वो सब 100 हो गया है, यानी कि आज कोई वेटेड डिडक्शन नहीं है, ठीक है। तो इस साल से अब कोई वेटेड डिडक्शन नहीं है। तो इसी तरीके से सेक्शन था, ऑल्दो आपको नंबर याद करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बट इतना सबको पता होगा कि 150% की डिडक्शन मिला करती थी, वो अब सभी सभी डिडक्शंस 100% हो गई हैं। तो अमाउंट कंट्रीब्यूटेड और paid to notified approved research association, university, college और अदर इंस्टीट्यूशन। ओल्ड प्रोविजन क्या था, 150% होगा, अब now the new provision is 100%। इसी तरीके से होता था, आप किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए, स्पेसिफिक साइंटिफिक रिसर्च प्रोजेक्ट के लिए पैसा देते थे, ठीक है, with special instructions to IIT, national laboratory etcetera, उसके लिए 150% डिडक्शन मिलती थी, अगेन इट इज नाउ 100%। तो सेम है, ऑल्दो आपको बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है इतने सेक्शन से याद, 35 is more than enough scientific research का, ठीक है, इंटरमीडिएट के लिए इतना काफी होता है।
तो वैसे स्पेसिफिकली बातें करेंगे तो थर्टी फाइव टू डबल ए में भी चेंजेस आ गए हैं कि पहले हम लोग नेशनल लेबोरेटरी को, यूनिवर्सिटी को या आईआईटी को किसी अप्रूव्ड प्रोग्राम के लिए, किसी अप्रूव्ड प्रोजेक्ट के लिए जब पैसे दे-, देते थे तो हमें 150% की डिडक्शन मिलती थी। This is old provision but now new from assessment year 21-22, मतलब प्रीवियस ईयर 2021 से अब 100% की ही डिडक्शन चलेगी। यहाँ पर भी हम बातें करते थे थर्टी फाइव टू ए बी में, यहाँ पर हम बातें करते थे स्पेसिफिकली कंपनीज के लिए। कंपनीज, अ, जो बायोटेक कंपनीज होती हैं, ठीक है, पहले बहुत शुरू में सेक्शन जब आया था ये तो बायोटेक कंपनीज के लिए आया, फिर फार्मास्यूटिकल कंपनीज के लिए हुआ, फिर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के लिए हो गया कि ये लोग जब इन हाउस रिसर्च भी करते हैं तो जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं एक्सेप्ट लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है, पुरानी बातें थी, अगर ना भी याद हैं तो कोई बात नहीं है अब तो, क्योंकि अब आपको नया लॉ पढ़ना है अब तो, और ईजी हो गया अब तो नया। पहले तो हमें ये देखना पड़ता था कि कहाँ पर 100 है, कहाँ पर 150% है। Now it becomes easy, easy कि कोई वेटेड डिडक्शन नहीं है, एवरीवेयर इट इज 100%। तो हम लोग बातें करते थे कि if a company is engaged in the business of biotech या कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो जितना भी वो कैपिटल एक्सपेंडिचर करते थे except land and except building, building पे 100, लैंड पर तो मिलते ही नहीं देखे, और बिल्डिंग पे तो 100 मिलता था पहले, और बाकी चीजों के ऊपर 150% मिल जाता था ऐसी कंपनीज को, but now it is 100%। तो अब कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, अब तो हर जगह पर 100% है। तो एक तरीके से मैं कह सकता हूँ कि सेक्शन 35 अब पहले से ज्यादा ईजी हो गया है, ठीक है। अगर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बातें करता हूँ तो पहले हम लोगों को याद करना पड़ता था कि कहाँ पर 150 है, कहाँ पर 100 है, अब सभी जगह पर 100 ही रहेगा, ठीक है। एक इलस्ट्रेशन भी मैंने दी है आपको, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट पेज पर एग्जाम्पल देखिएगा। Mister A furnishes the following particulars for the previous year 2021. Compute the deduction allowable under section 35 for assessment year 21-22. हमें पता है from assessment year 21-22 बोले तो प्रीवियस ईयर 2021 के लिए अब 100% डिडक्शन ही चलेगी, ठीक है। अनअप्रूव्ड जगह पर दोगे तो ऑब्वियसली वो तो डिडक्शन अलाउ ही नहीं होती, वो तो 0% होती है, मतलब वहाँ तो 100 दे नहीं सकते। हाँ, बट अगर किसी अप्रूव्ड साइंटिफिक रिसर्च के लिए दिया जाए या इनफैक्ट स्टैटिस्टिकल रिसर्च या सोशल रिसर्च, पहले भी 100 थी, अभी भी 100 है, मतलब पुराने वाले में जहाँ पर 100 था वहाँ पर कोई चेंजेस नहीं आए, जो वेटेड डिडक्शंस थी now it is reduced to just 100% deduction. Amount paid to notified approved Indian Institute of Science Bangalore for scientific research 1 lakh rupees दिया है, ठीक है, अलाउड हो जाएगा, 1 लाख ही होगा, 100%, तो 1 लाख ही होगा यहाँ पर। Amount paid to IIT for scientific research programme, पहले क्या होता था ये 150%, बट नाउ इट इज 100%, तो यहाँ पर 2.5 लाख की डिडक्शन मिलेगी, इधर 1 लाख की मिलेगी। Amount paid to X Limited company registered in India which has its main object of scientific research and development as it is approved by the prescribed authority. पहले ये भी 100 थी, आज भी 100 ही है, ठीक है। किसी कंपनी को जब आप देते थे अप्रूव्ड कंपनी होनी चाहिए to whose main object is to carry scientific research programs. तो ऐसी कंपनी को जब हम कंट्रीब्यूशन देते थे तो पहले भी हंड्रेड था, आज भी हंड्रेड है। तो यहाँ पर तो कोई चेंजेस ही नहीं आया, पुराने वाले हंड्रेड तो आज भी हंड्रेड है, पुराने वन फिफ्टी हंड्रेड हो गए। Expenditure incurred on in-house research and development facility is approved by the prescribed authority. Revenue expenses के ऊपर भी हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगी, कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर भी हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगी। बट हाँ, इस सेवन फिफ्टी में फाइव लाख रुपीज लैंड की वैल्यू है, तो सेवन फिफ्टी में से लैंड हटा दीजिएगा because there is no deduction on land, तो टू पॉइंट फाइव लाख की डिडक्शन यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से सॉल्यूशन आप आराम से कर सकते हैं। ठीक है, ये रेट है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट वगैरह की डिडक्शन मिल जाएगी, अमाउंट इतना, टोटल थर्टीन लाख की डिडक्शन मिल रही है अंडर सेक्शन थर्टी फाइव। ठीक है, अगेन ये दो, दोनों छोटे छोटे सेक्शंस थे, यहाँ पर वेटेड डिडक्शन होती थी, और वैसे थर्टी फाइव ट्रिपल सी और सीसीडी सीए इंटरमीडिएट के कोर्स में नहीं भी नहीं है ये, फिर भी मैं बता देता हूँ, एक मिनट, एक मिनट ही लगेगा इसमें। ठीक है, although they these two sections are not in CA inter course. Thirty five triple C होता है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रोजेक्ट के लिए, जब हम कंट्रीब्यूशन दिया करते थे तो वन फिफ्टी परसेंट की डिडक्शन मिलती थी, नाउ इट इज हंड्रेड। और सीसीडी होता था, ये कंपनी असेसी को ही मिलता है, कंपनी असेसी को मिलता था स्किल डेवलपमेंट के लिए, अगर ये एक्सपेंसेस करते थे तो वन फिफ्टी परसेंट की डिडक्शन मिलती थी, अगेन इट इज हंड्रेड। मतलब कुल मिला के जो वेटेड डिडक्शन मिला करती थी ना, वो सबको अब वेटेड डिडक्शन हटा दी गई है, नाउ सिर्फ इक्वल डिडक्शन मिलेगी, जितना पैसा आप कंट्रीब्यूट करोगे उतना ही आपको डिडक्शन मिलने वाली है। तो जहां पर, यहाँ पर दोनों में वन फिफ्टी, वन फिफ्टी परसेंट था, now it is both hundred hundred. ठीक है, although these two are not in your course. thirty five AD, thirty five AD क्या होता है? कैपिटल एक्सपेंसेस के ऊपर हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलती है कुछ स्पेसिफाइड बिजनेसेस को। कुछ स्पेसिफाइड बिजनेस याद है, हंड्रेड बेड या उससे बड़ा हॉस्पिटल है, या फिर होटल है, टू स्टार और अबव कैटेगरी होटल है, आ, आपका वेयर हाउस है, cross country natural gas pipeline है, इनलैंड कंटेनर डिपो, ठीक है, container freight station, bee keeping का बिजनेस है, स्टोरेज ऑफ शुगर का बिजनेस है, storage of agriculture produce, agriculture produce का बिजनेस है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का बिजनेस है। तो हमने इतनी सारे वो फोर्टीन टाइप्स ऑफ बिजनेसेस पढ़ते थे जहां पर हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिला करती थी। आज भी वो हंड्रेड है, वहां पर कोई चेंज नहीं आया। थर्टी फाइव एडी में एक बस छोटा सा चेंज आया है, ठीक है। अब थर्टी फाइव एडी ऑप्शनल कर दिया है। ऑप्शनल का मतलब है अगर असेसी थर्टी फाइव एडी क्लेम करना चाहेगा तो कर लेगा, अगर वो इस साल क्लेम नहीं करना चाहता तो ना करे, इट इज ऑप्शनल।
अब यहां पर प्लीज ध्यान दीजिएगा, 35 एडी, पहले सब लोग समझ गए मैं किस सेक्शन को रेफर कर रहा हूं, ठीक है, कैपिटल एक्सपेंडिचर वाला section, bee keeping business, manufacture of fertiliser वाला बिजनेस है, जहां पर आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर के ऊपर डिडक्शन मिलती थी। कौन कौन से कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होते हैं जिसकी डिडक्शन नहीं मिलती है 35 एडी में? लैंड के ऊपर नहीं मिलता है, थोड़ा थोड़ा याद आ जाएगा आपको, लैंड के ऊपर नहीं मिलता है, गुडविल के ऊपर नहीं मिलता है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर नहीं मिलता है। उसके अलावा जो भी आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं 100% डिडक्शन आपको मिल जाती है। Now section 35 AD is an optional section. Optional का मतलब है अगर असेसी 35 एडी हिस्सा लेना चाहते तो ले सकता है, अगर वो कहते कि नहीं मुझे 35 एडी नहीं चाहिए तो वो मना भी कर सकता है आज। Now it is optional. Sir क्या ये पहले मैंडेटरी हुआ करता था? ठीक है, मतलब एक बार 35 एडी ले लिया तो हमेशा लेना पड़ता था क्या? देखिए ऐसा सेक्शन में लिखा तो नहीं था, बट ऑप्शनल भी नहीं लिखा था, तो कुछ लोग ऐसा इंटरप्रिटेशन कर सकते थे कि वो मैंडेटरी होता था। मैंडेटरी का मतलब है कि अगर किसी असेसी ने फर्स्ट ईयर 35 एडी ले लिया तो फिर वो सेकंड ईयर भी लेना पड़ेगा, थर्ड ईयर भी लेना पड़ेगा, फोर्थ ईयर भी लेना पड़ेगा, अगर कोई भी कैपिटल एक्सपेंडिचर करेगा वो असेसी तो। ऑल्दो ये स्ट्रेट फॉरवर्ड सेक्शन में नहीं लिखा था, बट इंटरप्रिटेशन ये आ सकती थी, क्योंकि वहां पर ऑप्शनल तो नहीं लिखा था, ऐसा तो नहीं लिखा था ऑप्शनल, तो क्या वो मैंडेटरी मान ले? मानेंगे तो नहीं, बट फिर भी हाँ कुछ लोग कह सकते हैं कि सर हाँ उसको मैंडेटरी मान लें। लॉ ने क्या किया, 35 एडी में स्पेसिफिकली ये वर्ड्स लिख दिए आज कि 35 एडी ऑप्शनल है। तो अब ये इंटरप्रिटेशन नहीं निकाल सकते हम लोग कि वो मैंडेटरी है कि इस साल अगर फॉर एग्जांपल लास्ट ईयर किसी ने 35 एडी लिया है तो सेकेंड ईयर भी उसको लेना पड़ेगा, थर्ड ईयर भी लेना पड़ेगा, फोर्थ ईयर भी लेना पड़ेगा। अब वो ऑप्शनल हो गया, बस इतनी छोटी सी अमेंडमेंट है। क्वेश्चन ये आ सकता है आपका, सर ये अमेंडमेंट आई क्यों? ठीक है, रीजन क्या हो सकते हैं इस अमेंडमेंट आने के? एक्चुअली कुछ नए सेक्शंस आए थे लास्ट ईयर, 115 बी डबल ए और 115 बी ए बी, ठीक है, ऑल्दो आपको करने नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा इसके बारे में जानना चाहिए हमें, और ये दोनों सेक्शंस भी मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। ऑल्दो ये हमारे CA फाइनल लेवल पर आते हैं सेक्शंस में, बट इस बार इंस्टीट्यूट ने CA INTER की स्टडी मटेरियल में सिर्फ इनका रेफरेंस दिया है, सिर्फ इनका रेफरेंस दिया है। B double A B A B क्या होता है? ये कंपनी असेसी को मिलते हैं, जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं उन लोगों के लिए दो सेक्शंस आए हैं, ठीक है, सिर्फ समझ लीजिएगा। यहां पर रिड्यूस रेट ऑफ टैक्स है, जैसे हमें पता है कंपनी के ऊपर टैक्स रेट होता है 30% का, ठीक है, जो ज्यादा बड़ी कंपनी होती है उनके ऊपर 25% का टैक्स रेट होता है, ठीक है। मैं बताऊंगा अभी आगे, सेकंड लास्ट चैप्टर है टैक्स रेट्स के बारे में, वहां पर मैं डिस्कस भी करूंगा आपसे दोबारा।
तो 30% हमने ये सब लोग जानते हैं कि कंपनीज के ऊपर फ्लैट रेट होता है 30% का, कुछ कंपनीज के ऊपर 25% होता है। अब ये जो दो सेक्शंस आए 115 बी डबल ए और 115 बी ए बी, इन लोगों ने कंपनीज के ऊपर एक ऑल्टरनेटिव टैक्स रेट दे दिए। ऑल्टरनेटिव टैक्स रेट दे दिए 22% और 15%। कुछ कंपनीज 22% में जा सकती हैं, कुछ कंपनीज 15% में जा सकती हैं। मतलब कहां पर 30% टैक्स रेट, कहां पर 15% टैक्स रेट, ये 22% टैक्स रेट, यानी कि these are reduced rate of tax, these are reduced rate of tax. But जब ये सेक्शंस आए हैं, अगर हम इन सेक्शंस को डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है, ऑल्दो पढ़ना नहीं है हमें, हमारे सिलेबस में नहीं है, बट स्टिल जब हम इन सेक्शंस को पढ़ते हैं तो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है। अब देखो, आपको ये अच्छे से आप लोग जानते हैं कि जब कभी भी गवर्नमेंट या इनकम टैक्स लॉ हमें कुछ फायदा देता है तो कुछ फायदे वापस भी ले लेता है। मतलब अगर वो कहता है कि ना अगर आपको यहां पर आना है, ये फैसिलिटी लेनी है, तो कुछ सेक्रीफाइस भी करने पड़ेंगे। तो सेम ये इस सेक्शन में भी ऐसे, इन दोनों सेक्शन में भी ऐसे ही है। इस दोनों सेक्शन में ये लिखा हुआ है कि आपके लिए reduce rate of tax companies के लिए 15% है, 22% है, बट आपको कुछ सेक्शंस में मिलने वाले बेनिफिट को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, यानी कि कुछ सेक्शंस को आपको फॉरगो करना पड़ेगा कि अगर आप वो सेक्शंस की डिडक्शंस नहीं लेते हो तभी आप 115 बी डबल ए या 115 बी ए बी वाले 15-22% वाले टैक्स रेट दे, दे पाओगे। दोनों ही सेक्शन में लिखा हुआ है कि अगर आप वो 15% या 22% वाला टैक्स रेट देना चाहते हो तो 35 एडी नहीं लोगे आप, 35 एडी नहीं लेना है आपको, ठीक है। कुछ और भी सेक्शंस हैं बट उसमें से एक है 35 एडी, यानी कि 35 एडी का वो सेक्रीफाइस मांगते हैं वो सेक्शन। अब प्लीज बताइए, मान लेते हैं कि मैं एक कंपनी असेसी हूं, फॉर एग्जांपल मेरी एक कंपनी है, मैं कंपनी असेसी हूं, मैक्सिमम शेयर्स मेरे पास है, मतलब ठीक है मैं इंडिविजुअल हूं वैसे तो, बट uh, किसी कंपनी के मैक्सिमम शेयर्स मेरे पास हैं, ठीक है, मैं कंपनी असेसी हूँ और मेरा स्पेसिफाइड बिजनेस भी है। फॉर एग्जांपल वो होटल मेरा 3 स्टार 4 स्टार होटल है, ठीक है, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि आ, मैंने लास्ट ईयर, ठीक है, लास्ट ईयर सेक्शन 35 एडी में डिडक्शन ली थी क्योंकि मैं स्पेसिफाइड बिजनेस हूँ, तो मैंने 35 एडी में डिडक्शन ले ली है, ठीक है, क्लियर है। अब मुझे पता चलता है कि वो सेक्शंस आ गए हैं 115 बी डबल ए या 115 बी ए बी, और वो हमें रिड्यूस रेट ऑफ टैक्स की तरफ कहते हैं कि अगर आप चाहें कंपनी असेसी तो आप वो टैक्स रेट ले सकते हैं। मुझे लगता है कि मुझे इस साल, ठीक है, लास्ट ईयर तो मैंने 35 एडी लिया, बट मुझे लगता है कि इस साल मुझे उस पर्टिकुलर सेक्शन में आ जाना चाहिए, मैं रिड्यूस रेट से टैक्स देना चाहता हूं।
ठीक है, अब इनकम टैक्स ऑफिसर मुझसे क्या बोलेगा? नहीं रजत सर, देखिए आपकी कंपनी है, आपने लास्ट ईयर 35 एडी लिया था और वो तो मैंडेटरी है कि आप हमेशा 35 एडी लेंगे, तो इसलिए आप उस सेक्शन में नहीं आ सकते। तो आज बताइए लॉ कैसे बन गया? लॉ बन गया कि 35 AD is now optional, 35 AD optional है, यानी कि अगर मैंने लास्ट ईयर लिया था तो जरूरी नहीं है कि मैं नेक्स्ट ईयर भी लूंगा। तो वो इनकम टैक्स ऑफिसर आज मुझसे कुछ ऐसी बातें नहीं करेगा कि आपके लिए मैंडेटरी, आपको हर साल लेना पड़ेगा। No, I can say now please read, go and read 35 AD. वहां पर साफ साफ लिखा है कि मैं तो भैया ऑप्शनल हूं, 35 एडी कह रहा है कि मैं तो ऑप्शनल हूं। तो इसका मतलब अगर मैंने लास्ट ईयर 35 एडी लिया था, क्या मैं इस साल भी जो मैंने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है कि मैं 35 एडी उस पर लूंगा, तो that is an option to me. ठीक है, इसलिए ये डिडक्शन आई। अच्छा, मैं थोड़ा सा ज्यादा बैकग्राउंड में चला गया था। 35 एडी याद रखिए, now it is optional, MCQ में शायद आ सकता है ये, अदरवाइज इतना बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है। ओके, फोर्टी ए थ्री। अच्छा, फोर्टी ए थ्री तो सब लोग जानते होंगे ये सेक्शन क्या कहता है। फोर्टी ए थ्री होता है कि भाई कैश पेमेंट नहीं करनी एक दिन में सिंगल पार्टी को टेन थाउजेंड रुपीज से ज्यादा। अगर आप टेन थाउजेंड रुपीज से ज्यादा करना चाहते हैं तो कैसे कीजिए? अकाउंट पे ही चेक से कीजिए, अकाउंट पे ही बैंक ड्राफ्ट से कीजिए, ठीक है, या अदर प्रिस्क्राइब्ड मोड। ठीक है, अभी प्रिस्क्राइब्ड मोड क्या था? पहले लिखा था अदर प्रिस्क्राइब्ड मोड से आप कर सकते हैं, मतलब अदर देन कैश। मेनली थे ये बैंकिंग ट्रांजेक्शन, हम जानते थे ये प्रिस्क्राइब्ड मोड क्या हो सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू करिए, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के थ्रू करिए, ठीक है। आज तो ई वॉलेट वगैरह आ गए हैं, बट अब लॉ ने स्पेसिफिकली प्रिस्क्राइब कर दिए हैं यहाँ पर। पहले लिखा होता था प्रिस्क्राइब्ड मोड, तो अब लिख दिया है कि प्रिस्क्राइब कौन कौन से मोड्स हो, हो जाएंगे। आप इलेक्ट्रॉनिक मोड से कर सकते हैं, like credit card, debit card, net banking, IMPS, UPI से कर सकते हैं, आरटीजीएस, एनईएफटी, भीम, आधार पे। तो ये सारे मोड्स आज प्रिस्क्राइब कर दिए हैं। तो फोर्टी ए थ्री में एज सच कोई अमेंडमेंट नहीं है, बट वहां पर बस ये लिखा होता था कि पहले हम अकाउंट पे चेक, बैंक ड्राफ्ट से या प्रिस्क्राइब मोड के थ्रू कर सकते थे, वो बस मोड्स प्रिस्क्राइब कर दिए हैं, बस इतनी छोटी सी बात हुई है। ठीक है, अब देख रहे हैं ना, बहुत ज्यादा अमेंडमेंट्स नहीं है PGBP में, छोटी छोटी अमेंडमेंट्स हैं। एक बार मैं रिवाइज कराना चाहूंगा दोबारा। थर्टी टू एडी इन्वेस्टमेंट अलाउंस अब नहीं मिलेगा, ठीक है। और ऐसी स्टेट्स में जब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स अपनी प्लांट मशीनरी लगाती थी तो उनको एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिल, मिलता था थर्टी फाइव परसेंट, अब थर्टी फाइव नहीं मिलेगा। बाकी लोगों को जितना मिलता है ट्वेंटी परसेंट, इन लोगों को भी उतना ही मिलेगा। साइंटिफिक रिसर्च में जहां जहां पर वेटेड डिडक्शन थी वहां पर सब अब हंड्रेड परसेंट ही हो गई है। पहले वन फिफ्टी हुआ करती थी कुछ जगह पर, वो सब हंड्रेड परसेंट हो गया है। थर्टी फाइव ट्रिपल सी और थर्टी फाइव सी सी डी में भी वेटेड डिडक्शन हुआ करती थी, अब वो भी हंड्रेड परसेंट हो गया, ऑल्दो ये दोनों सेक्शंस आपके काम के नहीं हैं।
35 एडी कैपिटल एक्सपेंडिचर का होता था, एज सच कोई अमेंडमेंट नहीं है इसमें, बट सिंपल एक वर्ड ऐड कर दिया गया कि now 35 AD is optional. क्यों ऐड किया गया? वो दो सेक्शंस की वजह से। 40A3 में भी एज सच कोई अमेंडमेंट नहीं है, सिर्फ पहले लिखा हुआ था कि अदर प्रिस्क्राइब्ड मोड से कर सकते हैं, वो प्रिस्क्राइब्ड मोड्स नहीं बताए हुए थे, वो प्रिस्क्राइब्ड नोट प्रिस्क्राइब्ड मोड्स अब बता दिए गए हैं। ठीक है, समझ पा रहे हैं ना, बिल्कुल इजी इजी चल रही हैं। ठीक है, अब जितनी हमने अमेंडमेंट की थी रेसिडेंशियल स्टेटस की या सैलरी की, उसके से देख कंपेयर मैं करूंगा तो बहुत इजी amendments हैं PGBP की। तो 43 CA इंपॉर्टेंट सेक्शन है। कैसे होता था ये? जैसे कैपिटल गेन में हम लोग पढ़ते थे ना 50C, 50C real estate transaction का, रियल एस्टेट ट्रांजैक्शन का कि जब कभी भी सेलर अपना कोई लैंड या बिल्डिंग बेच रहा है तो स्टैम्प वैल्यू से कम की वैल्यू नहीं बताएगा। ठीक है, 50C याद आ जाता है। तो 50C में था कि स्टैम्प वैल्यू से वो कम की नहीं बताएगा, बट 5% का ग्रेस अलाउड था, 5% का ग्रेस अलाउड था। इसी तरीके से सेम सेक्शन 43 CA होता है। फॉर एग्जाम्पल किसी का रियल एस्टेट का को बेचता है as a stock in trade, मतलब उसका बिजनेस है, ठीक है, कोई व्यक्ति बिल्डिंग या लैंड या बोथ बेचता है and that is as his stock in trade, तो उसकी PGBP की इनकम आ जाती है। और सिमिलर सेक्शन 50C जैसे कैपिटल गेन है, 43 CA PGBP में आता है। I believe ये आपको थोड़ा थोड़ा याद आ गया होगा। चेंज क्या आया? इंपॉर्टेंट चेंज है, आप ये एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, मैंने लिख भी दिया इंपॉर्टेंट है। पहले वो 5% तक का अलाउड होता था कि जितना भी आपने अगर स्टैम्प वैल्यू से कम में भी बेचा, बट अगर 5% का वेरिएशन है तो अलाउड हो जाता था। बस वो 5% का वेरिएशन में चेंज होकर 10% तक का वेरिएशन कर दिया गया है। यानी कि पहले 5% तक का भी डिफरेंस है तो हम मान लेते हैं चलो सेलिंग प्राइस ठीक मान लेते हैं, अब तो अब 10% तक का ग्रेस है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपकी actual selling price stamp value से भी कम है, बट इतना कम है कि 10% तक आ रहा है वो, तो ठीक है कोई बात नहीं, अलाउड है। तो 5% को सिर्फ 10% कर दिया गया है। ये तो इजी है, कर लेंगे आराम से, ठीक है। हाँ, अगर वो ज्यादा, अगर 10% से भी ज्यादा वेरिएशन है फिर तो हम स्टैम्प वैल्यू ही लेते हैं, ठीक है। तो अगर आपकी एक्चुअल प्राइस, ठीक है, एक्चुअल प्राइस मान लेते हैं, अ, है 100 लाख और स्टैम्प वैल्यू है फॉर एग्जांपल 108 लाख, तो पहले हम लोग क्या करते थे, हम देखते थे कि 5% का वेरिएशन हो रहा है क्या, तो 100 लाख का एक्चुअल प्राइस का 105% करके देख लेते थे कि अगर ये 105% तक भी स्टैम्प वैल्यू है तब तक चलेगा। तो 100 लाख का 105% कितना होता है, 105 लाख, ठीक है, 105 लाख तक की स्टैम्प वैल्यू तो चलेगा, बट 108 लाख की वैल्यू है तो फिर नहीं चलता था, ठीक है, मतलब 5% ज्यादा वेरिएशन था। बट आज ये वेरिएशन थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। हम क्या बोलेंगे कि एक्चुअल जो प्राइस है उसमें 10% ऐड करके आप देख सकते हैं। तो एक्चुअल प्राइस का 10% ऐड करें या इसका, इसका मैं 110% ले लूं, एक ही बात है। तो आज अगर ये 110 भी स्टैम्प वैल्यू है तो भी चलेगा, ये फिर 100 लाख चलेगा, 10% का वेरिएशन को हम इग्नोर कर सकते हैं। तो बस 5% को अब 10% कर दिया गया है। सिमिलर चेंज है, 43 CA में चेंज आया तो 50 सी में भी चेंज आया, ठीक है। 50 सी में जब कैपिटल गेन पढ़ाऊंगा सेम बातें हैं वहां पर भी कि पहले वो 5% का चेंज होता था, अब वो 10% तक का भी हम, अ, डिफरेंस ले सकते हैं। सेम बात है IFOS में देखेंगे। IFOS में अगर हम इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में खरीदते थे, स्टैम्प वैल्यू से भी हमने कम बेचा फॉर एग्जाम्पल, तो अगर वो 5% इनफैक्ट वो खरीदा क्योंकि वो गिफ्ट का केसेस हुआ होते थे, तो अगर वो आपने 5% भी कम खरीदा तो 5% तक चलता था, ठीक है, बट अब 10% तक चलेगा। तो वो चेंजेस हर जगह पर आ गए हैं जहां जहां पर ये, अ, रियल एस्टेट ट्रांजैक्शंस होती थी, तो जहां पर 5% अलाउड था वो 10% कर दिया गया है, ठीक है। 44AB बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। 44AB क्या होता है? टैक्स ऑडिट के लिए। ये तो पक्का आप कह सकते हैं कि MCQ के लिए बन सकता है क्वेश्चन, ठीक है, MCQ के लिए बिल्कुल बन सकता है। 44AB टैक्स ऑडिट के बारे में। बिजनेस का ऑडिट कब होता था? अगर टर्नओवर हमारा ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 100 लाख से ऊपर होता था, मतलब 1 करोड़, ठीक है। अगर बिजनेस के लिए बिजनेस है तो अगर टर्नओवर हमारा 100 लाख मतलब 1 करोड़ से ऊपर है तो टैक्स ऑडिट होना जरूरी होता है। प्रोफेशन के लिए 50 लाख, ये लिमिट थी जो हम लोग पहले से जानते थे। अब प्रोफेशन में तो कोई चेंज नहीं आया, प्रोफेशन में कोई चेंज नहीं आया, आज भी लिमिट 50 लाख ही है। 1 करोड़ में भी ज्यादा चेंजेस नहीं है, आज भी वो लिमिट है, बट इसमें एक बस प्रोविजन और ऐड कर दिया गया है, इसमें एक प्रोविजन और ऐड कर दिया गया है। लिखा हुआ है कि अगर आप मेनली अपनी ज्यादातर ट्रांजैक्शंस डिजिटल पेमेंट्स करते हैं, डिजिटल ट्रांजैक्शंस का मतलब होता है कि आप बैंकिंग चैनल के मोड से करते हैं, ई वॉलेट के थ्रू करते हैं, आपकी जितनी भी बिजनेस की ट्रांजैक्शंस होती हैं, वेदर इट इज फॉर पेमेंट्स और वेदर इट इज फॉर रिसिप्ट्स, तो जितना भी आप पैसे लेते हैं या फिर पैसे आप किसी को पे करते हैं, आपकी मैक्सिमम अगर आप डिजिटल पेमेंट्स के थ्रू करते हैं तो हम आपके ऑडिट में रिलैक्सेशन दे रहे हैं।
किस बात का रिलैक्सेशन? पहले एक करोड़ के ऊपर ही हमें ऑडिट कराना पड़ता था, अब पांच करोड़ के ऊपर कराना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपका टर्नओवर 500 लाख से ज्यादा है तब आपको ऑडिट कराना पड़ेगा, प्रोवाइडेड आपकी पेमेंट्स डिजिटल पेमेंट्स हो। डिजिटल पेमेंट्स मतलब बैंकिंग चैनल के थ्रू हो पेमेंट्स। ठीक है, तो किसी भी तरह से भीम से, ई वॉलेट से, यूपीआई, नेट बैंकिंग से, ठीक है, अकाउंट पे चेक से, ठीक है, अकाउंट पेइंग बैंक ड्राफ्ट से, मतलब कुल मिला के बैंकिंग चैनल के थ्रू होगी, तो हम आपका ऑडिट में रिलैक्सेशन दे रहे हैं। तो अब ऑडिट हंड्रेड लाख के बाद कराने की जरूरत नहीं है अगर आपकी मैक्सिमम डिजिटल पेमेंट्स है। अब ये मैक्सिमम का मतलब क्या हुआ? मोर देन 95%। ठीक है, तो नाइन अगर तो कैश ट्रांजैक्शंस कितनी है? सिर्फ पांच परसेंट तक बोला गया कि आप जो जितना भी जितना भी आप कैश रिसीव करते हैं, जितना भी मनी आप रिसीव करते हैं या जितना भी आप पे करते हैं, ये मैक्सिमम आपकी टोटल रिसिप्ट्स का फाइव परसेंट या टोटल पेमेंट्स का फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं हो। मतलब 95% चीजें आप डिजिटल पेमेंट के थ्रू कर रहे हो। लिखा हुआ क्या है? If both the following conditions are satisfied, हम आपकी ऑडिट की लिमिट हंड्रेड लाख से, बिजनेस के लिए बोला, प्रोफेशन के लिए कोई चेंज नहीं है। प्रोफेशन के लिए पहले भी पचास लाख थी, अगर कोई प्रोफेशनल अपनी हंड्रेड परसेंट रिसिप्ट्स और पेमेंट डिजिटल भी कर दे तो भी पचास लाख के ऊपर ही ऑडिट कराना है उसको। प्रोफेशन के लिए there is no change, this change is only and only for business. ठीक है, याद रहेगा ये बातें। ये कहते हैं कि हम आपकी पांच सौ लाख के ऊपर, मतलब पांच करोड़ के ऊपर आपको ऑडिट कराना पड़ेगा if both the following conditions are satisfied. क्या लिखा हुआ है बोथ द फॉलोइंग कंडीशंस? मैं पेज नाइनटीन पर हूं, ठीक है। बोथ द कंडीशन सेटिस्फाइड क्या होता है? Aggregate of all amount received, जितना भी आपने पैसा रिसीव किया है, ठीक है, जितना भी पैसा आपने रिसीव किया है, जितना भी पैसा आपने रिसीव करा है कैश में ना करें, बट अगर आपने कैश में करा है तो वो आपके टोटल रिसिप्ट का, टोटल जितना भी पैसा रिसीव हुआ है during the previous year, maximum five percent और फाइव परसेंट से एक्सीड ना करे। ठीक है, यानी कि अगर आपने for example, for example hundred lakh rupees receive किए हैं, तो इसमें से मैक्सिमम पेमेंट आपके बैंक के थ्रू आ रही हो, इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट आ रही हो, डिजिटल पेमेंट आ रही हो। कैश में अगर आ रही है तो दो लाख आ रही है, तीन लाख आ रही है, चार लाख आ रही है, पांच लाख तक तो अलाउड है। अगर ये रिसिप्ट्स पांच लाख से ऊपर हो गई, पांच पर, पांच लाख मतलब पांच परसेंट, ठीक है, मैंने हंड्रेड लाख माना है रिसिप्ट्स का टोटल, एग्जाम्पल दो सिर्फ, तो अगर पांच परसेंट से जैसे ही ऊपर हो गई तो आपकी ये कंडीशन हो गई ब्रेक।
और हमें दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करनी थी। अगर एक भी कंडीशन ब्रेक है ना, फिर हाँ, आपका ऑडिट फिर तो हंड्रेड लाख से ऊपर ही होगा। सब लोग समझ गए? यानी कि आज काफी सारे लोग डिजिटल पेमेंट्स पर आ गए हैं, वो ज्यादातर अपनी ज्यादातर in fact close to hundred percent transactions digital payment के थ्रू कर रहे हैं। ठीक है, अब देखो डिजिटल पेमेंट के थ्रू सारी ट्रांजैक्शंस आ रही हैं, हर चीज वाइट में हो गई, अब मैनिपुलेशन के चांसेस रहे नहीं, तो अब ऑडिट की तो सरकार कह रही है कि अब ऑडिट की जरूरत नहीं है। ठीक है, अब ऑडिट की जरूरत नहीं है। बट हाँ, अगर आपकी कुछ ट्रांजैक्शंस कैश में होने लगी और इतनी होने लगी कि वो फाइव परसेंट से भी ऊपर चली गई, तब आपको ऑडिट कराना पड़ेगा हंड्रेड लाख से ऊपर। ठीक है, तो ये बात समझ गए, हंड्रेड लाख की लिमिट आज भी है, एक एक्स्ट्रा लिमिट आ गई है पांच करोड़ से ऊपर की। दोनों कंडीशन पे टिक लगना चाहिए। दोनों कंडीशन क्या है? जितनी भी आप पैसे रिसीव करें कैश में maximum five percent, five percent of what? Total receipt. जितना भी पैसे रिसीव हुए हैं ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर उसका फाइव परसेंट ज्यादा ना हो। जितना भी पेमेंट करें वो पांच परसेंट से ज्यादा ना हो। पांच परसेंट किसका? टोटल पेमेंट्स का, टोटल पेमेंट्स का पांच परसेंट ज्यादा ना हो। ठीक है, अब देखो एग्जामिनर आपको कैसे कंफ्यूज करेगा। वो कहता है कि हमें हंड्रेड लाख की कैश रिसिप्ट्स आई हैं related to sales, related to sales, और नाइंटी नाइन लाख हमारी अकाउंट पे चेक के थ्रू आई हैं या इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट के थ्रू आई हैं। ठीक है, हंड्रेड लाख की पैसे आए, हंड्रेड लाख पैसे आए, सेल्स करी हमने, ठीक है, सेल्स करी, टर्नओवर हुआ, और नाइंटी नाइन लाख पैसे हमारे, मतलब नाइंटी नाइन परसेंट पैसे हमारे अदर देन कैश आए। हम बोलेंगे सही चल रहा है, बट वो कहेगा कि आपने असेट्स बेचे दस लाख के या पंद्रह लाख के और ये पैसे आपके कैश में आ गए। तो हम यहां पर कंफ्यूज हो जाएंगे, अरे यार ये तो असेट्स बेचे हैं हमने, यहां पर क्या लिखा हुआ है? Aggregate of all amounts, please ध्यान दीजिएगा, ठीक है, all amounts, all amount paid, कुछ भी आपने पैसे रिसीव करे हो, चाहे वो आपके सेल्स से पैसे आ रहे हो, असेट्स बेच कर आ रहे हो, स्क्रैप बेच कर आ रहे हो, किसी भी तरीके से कोई भी आपकी बिजनेस में जब पैसे आए तो उसको आप टोटल रिसिप्ट्स माने, उसका आपको नाइंटी फाइव परसेंट देखना है। ठीक है, नाइंटी फाइव परसेंट समझ गए। कैश में कितना होना चाहिए? बस मैक्सिमम फाइव, बाकी अदर देन कैश नाइंटी फाइव परसेंट। ठीक है, जितना भी आपने पैसे पे किए, चाहे पैसे आपने पे किए परचेज करने के लिए, कोई एक्सपेंस करने के लिए, आ, कोई असेट्स परचेज करने के लिए, कोई इन्वेस्टमेंट करने के लिए, जितने भी आपने पैसे पे कर, कर किए हैं उसका टोटल देखा जाएगा। सब लोग समझ गए? All amounts received, all amounts paid.
ठीक है, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है। तो कोई अगर आपसे ये कहता है कि क्या आप टैक्स ऑडिट की लिमिट 5 करोड़ से ऊपर हो गई है, ट्रू या फॉल्स? अरे सर हंड्रेड करोड़, अ, अ, हंड्रेड लाख भी है, ठीक है, 100 लाख भी है। जिन लोगों का कैश पेमेंट्स आ जाती हैं 5% से ज्यादा या कैश रिसिप्ट्स आ जाती है 5% से ज्यादा, उनके लिए 100 लाख के बाद ऑडिट होगा। 500 लाख भी लिमिट है, बट उन लोगों के लिए जिनकी मैक्सिमम पेमेंट्स डिजिटल पेमेंट्स हो रही हैं, मैक्सिमम रिसिप्ट्स डिजिटल रिसिप्ट्स हो रही हैं। मैक्सिमम का क्या डेफिनेशन दिया, दिया गया? कैश रिस्ट्रिक्टेड हो सिर्फ 5% तक। सबको समझ में आता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। बट प्रोफेशन के लिए कोई चेंज नहीं आया है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है, एक प्रोफेशनल है, ठीक है, आपको क्या रहेगा, आपको 5 करोड़ ध्यान में रहेगा, आप क्या कर देंगे, प्रोफेशनल के लिए भी 5 करोड़ लगा देंगे। क्वेश्चन आ जाएगा, एक प्रोफेशनल है, उसके पास रिसिप्ट्स आई, 100% रिसिप्ट्स कैश में नहीं आती हैं, डिजिटल पेमेंट के थ्रू आती हैं, 100% पेमेंट डिजिटल पेमेंट के थ्रू करता है, जल्दी से आप लिमिट बताइए, ठीक है, लिमिट और ऑप्शन क्या, क्या देगा वो, 100 लाख, ठीक है, 500 लाख मतलब 5 करोड़, 50 लाख, नन ऑफ दीज। तो आंसर क्या आएगा प्रोफेशनल के लिए, 50 लाख। प्रोफेशनल के लिए कोई चेंज नहीं है, उनकी पेमेंट्स डिजिटल हो ना हो, 50 लाख के बाद ऑडिट होना है, ठीक है। दूसरा चेंज, ये बातें ना एक्चुअली हम रिटर्न ऑफ इनकम में भी पढ़ते हैं कि हमारी रिटर्न ऑफ इनकम, आपको पता है कि ये आपने पहले भी आपको याद होगा पुराने प्रोविजन से, कि जिन लोगों का ऑडिट होता था उनकी रिटर्न फाइल करने की डेट हो जाती थी थर्टीएथ सितंबर, ठीक है, जिनका ऑडिट नहीं होता था थर्टी फर्स्ट जुलाई, जिनका ऑडिट होता था thirtieth September of assessment year. हमारा जो सेक्शन 139(1 है, 139(1 रिटर्न फाइलिंग का, उसमें भी चेंज आ गया ड्यू डेट में कि जिन लोगों का ऑडिट होता था जो पहले डेट थर्टीएथ सितंबर होती थी वो अब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर कर दिया, यानी कि आपको रिटर्न फाइल करनी है thirty first October of assessment year, ठीक है। तो पहले लगभग ईयर खत्म होने के बाद 6 महीने मिलते थे, अब 7 महीने मिल रहे हैं, एक महीना ज्यादा मिल रहा है आपको रिटर्न फाइल करने के लिए। बट ऑडिट रिपोर्ट आपको एक महीने पहले ही देनी है, ऑडिट रिपोर्ट आपको एक महीने पहले ही सबमिट करानी है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। उन्होंने सिर्फ रिटर्न फाइल करने का, आरओआई फाइल करने की डेट बढ़ाई है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर कर दी। बट आपको अपना टैक्स ऑडिट कराना है चार्टर्ड अकाउंटेंट से, प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट से, और वो टैक्स ऑडिट की रिपोर्ट, अगर आपका ऑडिट होना जरूरी है तो आपकी टैक्स ऑडिट की रिपोर्ट एक महीने पहले आ जानी चाहिए, थर्टीएथ सितंबर तक, थर्टीएथ सितंबर तक आ जानी चाहिए। रिटर्न फाइल होगी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक कर सकते हो आप, बट ऑडिट की रिपोर्ट आपको एक महीने पहले देनी होगी, तो थर्टीएथ सितंबर रहेगा।
ठीक है, या बहुत सारे सेक्शंस हैं जहां पर वो कहता है कि आपको ऑडिट कराना पड़ेगा, जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं स्लम सेल की ट्रांस, कि अगर आपको स्लम सेल हुई है या फिर टेन डबल ए की डिडक्शंस वगैरह लेनी है, बहुत सारे सेक्शंस होते हैं जहां पर आपको ऑडिट कराना ज़रूरी होता है। थर्टी फाइव ए डी है तो ऑडिट कराना ज़रूरी होगा। तो उसके लिए उन सेक्शंस में भी जब ऑडिट कराना ज़रूरी होता है तो रिटर्न फाइल आप करेंगे थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, बट अपनी टैक्स ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करेंगे थर्टीएथ सितंबर तक, एक महीने पहले तक। ये एक महीने पहले बोला क्यों हुआ है? वैसे तो आपको करना नहीं है, बट फिर भी आप अगर मुझसे लॉजिक पूछेंगे कि सर ये एक महीने पहले क्यों बोला हुआ है, देखिए आजकल क्या हो गया, पहले पहले ज़माने में क्या होता था, रिटर्न हम लोग फाइल करते थे, फिर वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट प्रोसेस करता था, असेसमेंट में लगता था, उसमें बहुत लंबा लंबा टाइम लगता था। किसी का रिफंड आने में ही एक एक दो दो तीन तीन साल लग जाते थे। इस साल का रिफंड दो साल के बाद आ रहा है। अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट चाहता है कि बहुत ज़्यादा चीज़ें क्विक हो जाएं, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्पीड पकड़े कि अगर किसी का रिफंड आ रहा है वो रिटर्न फाइल करे उसका और पंद्रह दिन के अंदर हम उसका रिटर्न प्रोसेस करके उसके अकाउंट में क्रेडिट करें। सारी रिटर्न्स बहुत जल्दी जल्दी, कोई भी बैकलॉग ना बने और हम काम बहुत जल्दी जल्दी करें। तो ये लोग क्या करते हैं, ऑडिट रिपोर्ट पहले से मंगा के रख लेते हैं। एक महीने पहले इन्होंने ऑडिट रिपोर्ट मंगा ली। अब ऑडिट रिपोर्ट में क्या होता है, ठीक है, वहां पर ऑडिटर्स की क्वालिफिकेशंस होती हैं। क्वालिफिकेशन का मतलब अगर ऑडिटर ने वहां पर कोई भी एक्सपेंस डिसअलाउ किया है या कोई भी चीज पर कमेंट किया है, वो पहले से उनके पास आ जाएगा। अब वो रिटर्न में चेक कर, कर लेंगे। अब देखिए पहले से उनके पास है, जैसी ही असेसी की रिटर्न आएगी वो देख लेंगे कि क्या असेसी ने ये सारी चीज़ें रिटर्न में ठीक की हैं या नहीं की हैं, तो वो एकदम उससे मैच भी हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, बहुत टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, पहले से ही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तैयार रहेगा ये सब चीज़ें करने के लिए। तो इसलिए आपको ऑडिट रिपोर्ट एक महीने पहले ही फर्निश करनी पड़ेगी। देखिए लिखा हुआ है due date of ROI thirty first October हो गई, बट ऑडिट रिपोर्ट आपको तीस सितंबर तक जमा करनी होगी। कुछ सेक्शंस होते हैं जैसे ten double A, thirty five A D etcetera, slum sale वगैरह, तो वहां पर ऑडिट कराना जरूरी होता है। तो ऑडिट ठीक है, रिटर्न आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक दे दीजिएगा, बट अपनी रिपोर्ट, टैक्स ऑडिट रिपोर्ट आपको एक महीने पहले देनी होगी। ठीक है, सबको समझ में आता है? ये बातें थी PGBP की। ठीक है, सब लोग क्लियर हैं? एक बार रिवाइज करा दूं। शुरू की तो रिवाइज कर लिया था ना आपने, थर्टी टू ए डी याद आ गया, क्या अमेंडमेंट है सर? अब ये सेक्शन नहीं है। थर्टी फाइव परसेंट एडिशनल डेप्रीसिएशन अब नहीं मिलेगा, अब ट्वेंटी परसेंट मिलेगा। सिर्फ एक केस में थर्टी फाइव मिल सकता है, कब? जब लास्ट ईयर आपने खरीदा था असेट तो उस पर थर्टी फाइव मिल सकता है। ठीक है, आपने seventeen point five percent last year लिया था तो इस बार सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट आप ले सकते हैं। थर्टी फाइव में सब कुछ अब हंड्रेड परसेंट हो गया है। ठीक है, 35 AD optional section है, अब, अब ये साफ साफ लिख दिया है। 48(3 में पेमेंट्स मोड प्रिस्क्राइब हो गए हैं। 43 CA, ठीक है, जहां पर आप रियल एस्टेट ट्रांजैक्शंस करते थे, यहाँ पर आप स्टॉक इन ट्रेड की तरह अपने लैंड या बिल्डिंग ये दोनों चीजें बेचते थे, तो अगर आप स्टैम्प वैल्यू से कम बताते तो हम स्टैम्प वैल्यू लेते थे, बट हाँ अगर आप स्टैम्प वैल्यू से कम बता रहे हैं और 5% तक का वेरिएशन है तो चलता था, बट वो वेरिएशन अब 10% तक कर दिया गया है। ठीक है, टैक्स ऑडिट आपको कराना पड़ता था 100 लाख के ऊपर, आज भी 100 लाख के ऊपर है बिजनेस के लिए, बट कुछ बिजनेसेस जिनकी maximum transactions other than cash हो रही हैं, नेट बैंकिंग डिजिटल पेमेंट हो रही हैं, तो उनके लिए अब 5 करोड़ के ऊपर उनको ऑडिट कराना पड़ेगा, तो उनको रिलैक्सेशन मिल गई है। ज़्यादातर अब लोग कोशिश करेंगे भैया जो लोग बिल्कुल अच्छे सही से चलते हैं तो अपना जितनी भी कैश रिसिप्ट्स हैं, कैश पेमेंट है, जितनी भी, चाहे सेल्स के थ्रू हो, चाहे असेट्स बेचने या खरीदने के थ्रू हो, कैसे भी हो, वो क्या चाहते हैं कि आप कैश में मिनिमम करें, 5% से कम ही रखें। ठीक है, टैक्स ऑडिट रिपोर्ट आपको एक महीने पहले ड्यू डेट होती है अब 31 अक्टूबर, उससे एक महीने पहले आपको टैक्स ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करनी होगी। So these were the amendments related to PGBP. Now again coming to capital gains. ठीक है, चलिए इसके बारे में बातें करते हैं। फर्स्ट अमेंडमेंट जो कैपिटल गेन में है, CII 301 लेना है अब। ठीक है, फॉर फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए CII 301 है। लास्ट ईयर का क्या था? फाइनेंशियल ईयर 1920 के लिए 289 था। अब now you have to take the CII as 301। ठीक है, ये तो आपको याद रहेगा, वैसे तो आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन में गिवन होता है, बट स्टिल करंट ईयर का CII हमें पता होना चाहिए। तो फाइनेंशियल ईयर 2021 इज 301। सेकेंड इंपॉर्टेंट एक यहां पर चेंजेस आया है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के क्लॉज में। This is important. हम लोगों को पता है कि, अ, सभी असेट्स इन केस वो एक्वायर हुए हैं फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले, फर्स्ट अप्रैल 2001 से पहले होते हैं, तो हम उनके लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेते हैं कि actual cost, actual cost of asset और fair market value as on 1/4/2001 whichever is higher. Agree है ना? कोई भी एसेट 1/4/2001 से पुराना है तो हम उसकी फेयर मार्केट वैल्यू 2001 की ले लेते हैं। यहां पर एक चेंज आया है, इनकेस लैंड या बिल्डिंग के बारे में अगर हमें कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेनी हो, लैंड, बिल्डिंग और बोथ, हमें इनके बारे में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेनी है, 1/4/2001 की फेयर मार्केट वैल्यू ले सकते हैं अगर ये पुराने एसेट्स हैं तो, but this value should not be more than stamp value. ये स्टैम्प वैल्यू से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, it should not be more than stamp value. लोग क्या करते थे, लेट्स से For example there is a person Mister A, इन्होंने अपने एक लैंड सेल आउट किया, ठीक है, इन्होंने अपने एक लैंड सेल आउट किया लेट्स से वन इलेवन ट्वेंटी ट्वेंटी को, ठीक है, वन इलेवन ट्वेंटी ट्वेंटी को इन्होंने एक लैंड सेल आउट किया लेट्स से सेवेंटी लाख रुपीस का, और ये बहुत पुराना लैंड था, परचेज किया गया था समवेयर ऑन फिफ्टीन टू नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, ठीक है, सेवेंटी फाइव में बहुत पुराना परचेज था। तो हम लोग क्या करते थे अभी तक, इनकी एक्चुअल कॉस्ट देखते थे कि कितने का सेवेंटी फाइव में परचेज किया गया था। लेट्स से सेवेंटी फाइव में परचेज किया गया था टू लाख रुपीस का। फिर हम इनकी फेयर मार्केट वैल्यू देखते थे, fair market value as on one four two thousand one क्या है। तो इनका कहना था सर हमारी मार्केट वैल्यू थी यहाँ पर लेट्स से ट्वेंटी लाख रुपीस की हमारी मार्केट वैल्यू थी। तो हम लोग अभी तक क्या कर रहे थे, फेयर मार्केट वैल्यू ले रहे थे, actual cost two lakh, fair market value whichever is higher. तो हम लोगों ने ट्वेंटी लाख रुपीस लेते हैं कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इस तरीके से अपना कैपिटल गेन कंप्यूट करेंगे। बट अब यहां पर चेंजेस आ गए हैं only in case of land या बिल्डिंग, सिर्फ लैंड या बिल्डिंग के लिए चेंजेस आएंगे, किसी और दूसरे एसेट्स के लिए नहीं, ओनली फॉर लैंड बिल्डिंग। ये कहते हैं इसकी फेयर मार्केट वैल्यू के साथ साथ अगर इसकी वन फोर टू थाउजेंड वन को स्टैम्प वैल्यू भी अवेलेबल है, in case the stamp value is available तो उसको भी कंसिडर कीजिए। इन केस अगर इसकी स्टैम्प वैल्यू है ट्वेंटी टू लाख तो आप फेयर मार्केट वैल्यू ही लीजिए। बट अगर स्टैम्प वैल्यू इसकी कम है, stamp value let's say sixteen lakh है, तो लॉ ने अब ये बोला कि the fair market value should not be more than stamp value. Stamp value से आप ज्यादा नहीं ले सकते। तो यानी कि यहां पर अब असेसी के ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी थी, क्योंकि फेयर मार्केट वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है, ठीक है, ऑल्दो कुछ भी नहीं, साइंटिफिकली आपको बताना पड़ता है कि क्या फेयर मार्केट वैल्यू है, दूसरे पैरामीटर्स भी देखने पड़ते हैं, बट स्टिल थोड़ा सा बायसनेस हो सकती है वहां पर। तो now it is limited to stamp value, कि अगर आपके पास स्टैम्प वैल्यू है तो हम स्टैम्प वैल्यू को भी देखेंगे। तो फेयर मार्केट वैल्यू अगर स्टैम्प वैल्यू से ज्यादा है तो हम स्टैम्प वैल्यू को ही वन फोर टू थाउजेंड वन की वैल्यू मानते हुए इसको हम डीम्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मान लेंगे। अगर स्टैम्प वैल्यू ज्यादा है फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो you can take fair market value, ठीक है। तो चेंजेस क्या है, क्या अब स्टैम्प वैल्यू लेनी है? नहीं, स्टैम्प वैल्यू लेनी नहीं है आपको। चेंजेस आया है only in case of land या बिल्डिंग। अगर ये पुराना लैंड या बिल्डिंग था तो आप इसकी फेयर मार्केट वैल्यू वन फोर टू थाउजेंड वन की ले सकते हैं, but it should not be more than stamp value, ठीक है। एक क्वेश्चन भी करें इसका।
लिखा हुआ है ओल्ड प्रोविजन क्या था, in case capital asset being land और बिल्डिंग और both which is acquired before 1 April 2001। अभी तक हम क्या करते थे, एक्चुअल कॉस्ट या fair market value whichever is higher, fair market value as on 1/4/2001। अब चेंजेस क्या आए हैं, only in respect to, only in respect to land और बिल्डिंग और बोथ। ठीक है, लैंड और बिल्डिंग के लिए चेंजेस आएँगे। In case the capital asset being land, building या both which is acquired before 1 April 2001, 1 कर लीजिए इसको, before 1/4/2001, the cost of acquisition will be actual cost या fair market value, वही चीजें हैं। बट अब आपको फेयर मार्केट वैल्यू देखनी है, the fair market value should not exceed stamp value as on 1/4/2001 अगर स्टैम्प वैल्यू अवेलेबल है। इन केस अगर स्टैम्प वैल्यू अवेलेबल ही नहीं है फिर तो आप ये क्लॉज छोड़ सकते हैं, but in case stamp value available है तो your fair market value should not be more than, तो stamp value, let's say fair market value हमारी आ रही है 20 lakh, this is fair market value, stamp value आ रही है लेट्स से 16 लाख, तो इस केस में हम लोग 16 लाख ही लेंगे because fair market value should not be more than stamp value. But अगर I am giving you second case, in case अगर हमारे पास फेयर मार्केट वैल्यू आ रही है 20 लाख और स्टैम्प वैल्यू दी गई है 24 लाख, उस केस में तो हम फेयर मार्केट वैल्यू ले सकते हैं because it is not more than stamp value. So my answer here would be 20 lakh. ठीक है, मैंने नीचे एक नोट भी दिया है, please note this amendment is only with respect to land, building और both, this is not for any other capital asset. किसी और कैपिटल एसेट के लिए प्लीज ये, अ, आप अमेंडमेंट मत देखिएगा स्टैम्प वैल्यू की, और स्टैम्प वैल्यू होता भी है लैंड या बिल्डिंग के लिए। Let's see this example. Mister A has acquired a house property on 1/7/1997, 1/7/1997 यानी कि 1/4/2001 से पुराना है। 5 लाख की प्रॉपर्टी एक्वायर की गई थी। 1/8/2009 को इन्होंने फर्स्ट फ्लोर कंस्ट्रक्ट किया। आपको पता है कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं लेनी होती है बिफोर 1/4/2001 से पहले की, 1/4/2001 के बाद की इंप्रूवमेंट आप ले सकते हैं but you can not take before that. ठीक है, ये पुरानी बातें हैं, आपको पता है। 1/11/2002 को इन्होंने सेकंड फ्लोर कंस्ट्रक्ट किया। ठीक है, हम इसको कंसिडर कर लेंगे because this is improvement which is done after 1/4/2001, on और आफ्टर 1/4/2001।
वन ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी को इन्होंने थर्ड फ्लोर कंस्ट्रक्ट किया दस लाख का, ठीक है, इसको भी हम ले सकते हैं कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में। इन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में नाइन्टी लाख रुपीस का एक घर बेच दिया गया, कैपिटल गेन आएगा, ठीक है, लॉन्ग टर्म है, दो साल से ज्यादा है, इंडेक्सेशन भी करनी पड़ेगी। हम कैसे करते थे? Full value of consideration ninety lakh, cost of acquisition, cost का इंडेक्स करेंगे। कॉस्ट कितनी थी? Five lakh rupees actual cost. Because ये वन फोर टू थाउजेंड वन से पुरानी है तो वन फोर टू थाउजेंड वन की फेयर मार्केट वैल्यू भी देखते थे, और फेयर मार्केट वैल्यू दी गई है, फेयर मार्केट वैल्यू है सेवन लाख। तो अभी हम क्या लेंगे? फाइव लाख और seven lakh, whichever is higher, seven lakh ले लेंगे। बट हमें देखना है क्या स्टैम्प वैल्यू भी दिया गया है वन फोर टू थाउजेंड वन का। The answer is yes, and the stamp value is six point nine lakh. Six point nine lakh stamp value दी गई है। फिर हम फेयर मार्केट वैल्यू को सेवन लाख नहीं लेना है, it should be restricted to stamp value, that is six point nine lakh. अब क्या देखेंगे, फाइव लाख या six point nine lakh, whichever is higher, तो सिक्स पॉइंट नाइन लाख की हमारी डीम्ड कॉस्ट बन जाएगी। Full value of consideration ninety lakh में घर बेचा, index cost of acquisition six point nine lakh को हम इंडेक्स कर पाएंगे। तो मुझे लगता है कि ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन सकता है, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, यहाँ पर स्टूडेंट्स गलती कर सकते हैं कि वो लोग स्टैम्प वैल्यू इग्नोर कर दें, ठीक है। तो अगर स्टैम्प वैल्यू ज्यादा होती, सेवन लाख से ज्यादा होती, लेट्स से सेवन पॉइंट वन लाख होती, फिर तो हम सेवन लाख ले सकते थे। लॉ ने बोला the fair market value should not be more than stamp value, ठीक है। और इंप्रूवमेंट कॉस्ट कौन सी लेनी है? टू थाउजेंड वन से पुरानी इंप्रूवमेंट टू लाख वाली नहीं लेनी, सिक्स लाख की लेनी है, इंडेक्सेशन करेंगे आप, टेन लाख की लेनी है, इंडेक्सेशन करेंगे आप, ठीक है। ऑल्दो टेन लाख में इंडेक्सेशन करके टेन लाख ही आएगा, बिकॉज, uh, ये इसी साल का इंप्रूवमेंट हुआ है, three zero one upon three zero one ही आएगा, बट आपको शो तो करना है इंडेक्सेशन, बिकॉज लॉन्ग टर्म है तो फिर तो शो करना ही होता है, ठीक है। नोट देख लीजिए, fair market value as on one four two thousand one was seven lakh, but it should not exceed the stamp value, इसलिए हमने सिक्स पॉइंट नाइन लाख की cost Lee. Expenses before one four two thousand one, improvement expenses shall be ignored, ठीक है, याद रहेगी ये अमेंडमेंट। तो कैपिटल गेन में एक अमेंडमेंट हुई थ्री जीरो वन, हमारा सी आई आई हो गया, ये तो आपको पता है हर साल ही चेंज होते हैं। तो for this year it is three zero one. Cost of acquisition in case the asset is acquired before one four two thousand one, पुराने लॉ रहेगा बट सिर्फ लैंड बिल्डिंग के लिए हम स्टैम्प वैल्यू को भी कंसिडर करेंगे, only in case of land building, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा है लैंड बिल्डिंग के लिए ही अमेंडमेंट आई है, ठीक है। नेक्स्ट अमेंडमेंट पर आए, 50C, I believe ये तो आप सब लोग जान गए होंगे। अभी अभी हमने 43 CA किया, PGBP में मैंने बताया था, रियल एस्टेट ट्रांजैक्शंस, लैंड या बिल्डिंग बेचते हैं तो स्टैम्प वैल्यू से अगर आप कम बताते हैं सेलिंग प्राइस तो हम स्टैम्प वैल्यू देखते हैं, बट अगर 5% तक कम बताते थे तब चलता था, इतना ग्रेस चलता था, but now that limit of 5% has been increase to 10%। तो सेम अमेंडमेंट है जो 43 CA में हमने की थी, सेम अमेंडमेंट 50 C में भी है। दिस एग्जाम्पल ये अब मैं नहीं करा रहा हूं, आप एक काम कीजिएगा, यहां पर आप इस पर्टिकुलर वीडियो को पॉज कर लीजिए, ठीक है, please pause the video right here, यहां पर आप पॉज कर लीजिए इस वीडियो को और अभी इसको आप करेंगे, इसी एग्जाम्पल को जल्दी से आप कीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है, कर लीजिए, बहुत इजी एग्जाम्पल है। ओके, चलें आगे। अब सेक्शन 49 में ये दो सेक्शन सब सेक्शंस इंसर्ट किए गए हैं, ठीक है, बाय फाइनेंस एक्ट 2020। सेक्शन 49 होता है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। देखिए अब हमारा CA INTER के सिलेबस में सेक्शन 49 कोर्स में है, सेक्शन 49 कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का कोर्स में होता है, बट जब हम इंस्टीट्यूट का नया study material देखते हैं 2021 के लिए जो रिवाइज study material है ICAI का, तो ये दोनों सेक्शंस वहां पर नहीं मिलते हमें, ठीक है। तो हम इंटरप्रिटेशन ये निकाल सकते हैं कि ये दोनों सेक्शन हमारे CA INTER के सिलेबस में नहीं होंगे, इसलिए इंस्टीट्यूट ने नहीं दिए। बट फिर भी मैं इन दोनों सेक्शंस को यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, बहुत जल्दी इसको मैं कंप्लीट कराने की कोशिश कर लेता हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं तो एटलीस्ट ऊपर ऊपर से कि हमें एक रफ आइडिया हो जाए इस चीज़ का भी, ठीक है। तो I understand कि इंस्टीट्यूट ने नहीं दिए हैं तो शायद सिलेबस में नहीं है, बट सेक्शन 49 तो सिलेबस में है, ठीक है। अब कैसे भी आप समझ लीजिए, पर मैं चाहूंगा कि आप इस पर कुछ टाइम, बहुत थोड़ा कम टाइम इसके ऊपर भी लगा दें, ठीक है। और बहुत इजी बातें, कोई इतनी मुश्किल बातें भी नहीं है। हाँ, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, तो पर फिर भी एक आपको एक थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए इस चीज़ का, ठीक है। तो डिस्कस कर लूँ मैं इसको। देखिए एक कंसेप्ट होता है म्यूचुअल, मैं एज्यूम करते हुए चलूंगा कि आपको म्यूचुअल फंड के बारे में थोड़ा थोड़ा बहुत आइडिया है, म्यूचुअल फंड्स क्या होते हैं, म्यूचुअल फंड कंपनी क्या होती है, म्यूचुअल फंड यूनिट्स क्या होते हैं, तो इसका आपको तो आइडिया होना चाहिए। ओके, म्यूचुअल फंड में या फिर सेबी ने 2018 में म्यूचुअल फंड कंपनीज को परमिशन दे दी कि आप ऐसी स्कीम फॉलो कर सकते हैं सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो की।
जिसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं साइड पॉकेटिंग। इसको हम साइड पॉकेटिंग के नाम से भी जानते हैं। साइड पॉकेट क्या होती है सर? हमारे जीन्स में या हमारे ट्राउजर्स में एक पॉकेट होती है, नॉर्मल पॉकेट, और एक साइड पॉकेट भी होती है जहां पर हम अपने कॉइन्स वगैरह रख लेते हैं। ठीक है, ऑलमोस्ट वैसे ही कंसेप्ट है। और मैं अगर आपको समझाने के लिए बता दूं, ये बहुत सिमिलर कंसेप्ट है जैसे कि डीमर्जर का कॉन्सेप्ट होता है। एक कंपनी जब स्प्लिट होती है तो एक रिजल्टिंग कंपनी बना लेती है और एक पुरानी कंपनी बचती है जिसको हम ओरिजिनल कंपनी या डीमर्ज्ड कंपनी भी बोलते हैं। तो जो लोग शेयर्स होल्डर होते थे उसके, फॉर एग्जांपल आपके पास कुछ शेयर्स हैं किसी कंपनी के, and that company gets demerged, तो आपको क्या मिलता है? दो शेयर्स मिल जाते हैं, वो आपका शेयर स्प्लिट हो जाता है। ठीक है, आपका शेयर स्प्लिट हो जाएगा between resulting company and and original जो आपकी कंपनी थी, that we call demerged company. ठीक है, सेम सिनेरियो, बिल्कुल सेम सिनेरियो सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो का होता है। होता क्या है, म्यूचुअल फंड कंपनी इन्वेस्टर्स को बोलते हैं, जिनको हम असेट मैनेजमेंट कंपनी भी बोलते हैं, ये इन्वेस्टर्स को बोलते हैं कि आप हमारे यहां पर पैसे लगाइए। ठीक है, तो इन्वेस्टर्स यहां पर पैसे लगाते हैं और ये उनके पैसे अलग-अलग जगह पर लगाते हैं, शेयर्स खरीदने में, डिबेंचर्स खरीदने पर, जिस भी तरह का ये म्यूचुअल फंड स्कीम है, इक्विटी ओरिएंटेड या डेट ओरिएंटेड, उस तरह के पैसे अलग-अलग जगह पर लगाते हैं। दैट वी कॉल्ड कि इन लोगों ने डाइवर्सिफाई कर दिया पोर्टफोलियो। ठीक है, डाइवर्सिफाई यू अंडरस्टैंड, अलग-अलग जगह पर पैसे लगाना। तो फॉर एग्जाम्पल ये म्यूचुअल फंड कंपनी है, तो जितना इनके पास पैसे आते हैं, जितना भी कॉर्पस आता है, वो अलग-अलग जगह पर लगा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कंपनी ए में लगा दिया इन लोगों ने, company A, company B, company C, company D. और इनके जो यूनिट होल्डर्स होते हैं वो इनकी यूनिट्स खरीदेंगे। There is a unit holder. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपने भी इनकी कुछ यूनिट्स खरीद ली at a rate of rupees ten per unit. ठीक है, प्लीज मुझे बताइए, ये जो आपके पास यूनिट्स हैं, सब लोग समझ रहे हैं इतना? ये जो आपके पास यूनिट्स हैं ये आपके लिए असेट्स हैं। ठीक है, जैसे कि हमारे पास ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, और जब कभी भी आप इस यूनिट्स को बेचेंगे, ठीक है, अपनी यूनिट्स को बेचेंगे तो आपका कैपिटल गेन आएगा। ठीक है, आपको पता है कि म्यूचुअल फंड कंपनी ने अलग-अलग जगह पर पैसे लगाए हैं, इनके शेयर्स के प्राइस या इनके डिबेंचर्स के प्राइस जिस तरीके से चेंज होते हैं, हमारे यूनिट्स की भी एनएवी चेंज होती है, नेट असेट वैल्यू हमारी चेंज होती है, और कुछ टाइम के बाद जब हम इसको बेच देते हैं तो हमें फॉर एग्जांपल फायदा हो गया तो कैपिटल गेन है, नुकसान हो गया तो कैपिटल लॉस है, because this is a capital asset, units हमारी कैपिटल एसेट्स होते हैं। ठीक है, कैसे निकालेंगे? फॉर एग्जाम्पल अगर यूनिट फिफ्टीन रुपीज की हो गई कुछ दिन के बाद और अगर आपने इसको बेच दिया तो आई से कि आपका कैपिटल गेन आ गया। Full value of consideration fifteen rupees, cost of acquisition ten rupees, दस रुपए में आपने खरीदा, पांच रुपए का आपका कैपिटल गेन। यहां तक मैं क्लियर हूं बिल्कुल? ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल चल रहा हूं, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं। म्यूचुअल फंड कंपनीज ने में आपने पैसे इन्वेस्ट किए, आप यूनिट होल्डर्स बन गए, आपको यूनिट्स मिल गई। जैसे कि शेयर्स में पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो हमें शेयर्स मिल जाते हैं, यूनिट्स में पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो हमें यूनिट्स मिल जाती हैं, और हम इसको बेचेंगे तो कैपिटल गेन आ जाएगा। ठीक है, अब प्लीज मुझे बताइएगा, अब होता क्या है, किसी भी म्यूचुअल फंड कंपनी, जिसको हम असेट मैनेजमेंट कंपनी भी बोलते हैं, काफी सारे प्रोफेशनल लोग हैं यहाँ पर, और ये आपके पैसे अलग-अलग जगह पर इन्वेस्ट करते हैं, काफी प्रिकॉशंस देखते हुए कि कहाँ कहाँ पर हमारा पैसा ग्रोथ कर सकता है, उस तरीके से as per the nature of mutual fund scheme ये पैसे आपके इन्वेस्ट करते हैं। और इन्हीं इसी इन्वेस्टमेंट पे आपकी NAV, net asset value of the unit, depend करती है। अब हुआ क्या, कुछ साल पहले या कुछ पास्ट में कुछ म्यूचुअल फंड कंपनीज के यूनिट्स काफी ज्यादा अफेक्टेड हो गए। किसकी वजह से? किसी एक इन्वेस्टमेंट इन्होंने ऐसी कर दी, फॉर एग्जांपल वो गलत इन्वेस्टमेंट निकली बाद में, ठीक है, वो अच्छी इन्वेस्टमेंट नहीं थी, that we called a bad investment. तो उसकी वजह से पूरा का पूरा इन लोगों ने जिस अच्छे से प्रोफेशनली मैनेज किया था पोर्टफोलियो, बट किसी रीजन से कोई एक इन्वेस्टमेंट गलत हो गई। फॉर एग्जांपल कंपनी ए में इन्वेस्टमेंट, बी में, सी में तो ठीक थी, बट डी में इन्वेस्टमेंट हमारी गलत हो गई, और इस वजह से क्या हुआ, पूरे यूनिट का प्राइस अफेक्ट हो रहा है। और इन्वेस्टर्स को क्या लगेगा, यूनिट होल्डर्स को क्या लगेगा, म्यूचुअल फंड तो बेकार होते हैं, ठीक है, लोगों का विश्वास उठ जाएगा, मतलब उनके सेंटिमेंट्स हर्ट हो जाएंगे, उनके इमोशनल या इन्वेस्टमेंट सेंटिमेंट्स हर्ट होंगे, और वो कहेंगे नहीं हम लोग नहीं लगाएंगे पैसा। ऐसा हुआ अभी। अगर मैं बातें करता हूं, जैसे जेपी मॉर्गन का एक फंड था, उन लोगों ने पैसे लगाए थे अलग-अलग जगह पर, और एक जगह इन्वेस्टमेंट उनकी गलत हो गई थी। आ, वो इन्वेस्टमेंट थी शायद उनकी, I if I am not wrong, Amtek auto, ठीक है, एक एमटेक ऑटो कंपनी थी, वो डूब रही थी, तो इसकी वजह से उनकी इन्वेस्टमेंट गलत हो गई। तो बाकी जगह पर ठीक था, बट इसकी इन्वेस्टमेंट की वजह से यूनिट्स का प्राइस नीचे आ गया। और एग्जाम्पल अगर मैं दूंगा तो एक म्यूचुअल फंड का होता है, शायद आपने नाम सुना हो, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन, ठीक है, उन लोगों ने भी अलग-अलग इन्वेस्टमेंट की थी, अच्छी इन्वेस्टमेंट चल रही थी, बट उनका भी एक गलत हो गया I L F S में, I L N F S में, ठीक है, तो वहां पर उनकी गलत हो गई इन्वेस्टमेंट। तो उसकी वजह से क्या होता है, पूरी यूनिट इफेक्ट होती है, और फिर यूनिट होल्डर्स कहते हैं कि नहीं ये तो ठीक नहीं है। सबको समझ में आ रहा है? मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपको बताना चाह रहा हूं ये बातें।
तो अब म्यूचुअल फंड कंपनी ने सोचा एक काम करते हैं, जो इन्वेस्टमेंट गलत हो गई है ना उसको अलग ही कर देते हैं, उसको सेग्रीगेट कर देते हैं और बाकी जो ओरिजिनल है उसको अलग चलने देते हैं। तो इन्होंने क्या सोचा कि एक काम करते हैं, अगर ये हमारा कंपनी डी की इन्वेस्टमेंट फॉर एग्जाम्पल, ये इन्वेस्टमेंट ठीक नहीं है, तो हम अपने यूनिट होल्डर्स को बोलते हैं कि जो आपकी यूनिट्स है ना, हम उसके दो पार्ट कर रहे हैं, गुड और बैड। सब लोग समझ गए, गुड पार्ट और बैड पार्ट। जो आपका गुड पार्ट है जैसे ए बी सी, इसको हम अलग कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वो तो सही इन्वेस्टमेंट थी, उसके तो प्राइस बढ़ेंगे आगे। और ये जो डी है ना, इसको अलग ही कर रहे हैं सर, जो पैसा डूब गया वो डूब गया, अब इसको साइड में ही कर, कर लेते हैं, ठीक है, इसको साइड में कर लेते हैं। अब क्या हुआ, अब मैं ये कह सकता हूं कि हमारा as a unit holder, as an investor, हमारे पास फॉर एग्जांपल अगर एक यूनिट थी तो बाद में सेग्रीगेट होने के बाद हमारे पास दो यूनिट्स हो गई, ठीक है। एक तो बैड यूनिट को अलग कर दिया गया, दैट वी कॉल्ड सेग्रीगेटेड, इसको साइड पॉकेट कर दिया गया, इसको अलग रखो भाई, ठीक है, इसको कहा गया सेग्रीगेटेड पोर्टफोलियो, साइड पॉकेट, और गुड वाले को अलग कर दिया गया, ठीक है, because now my, my security, my investment is splitted into two parts. अब आप इसको अलग-अलग ट्रेड कर सकते हैं, ट्रेड मतलब अलग-अलग बेच सकते हैं आप। प्लीज मुझे बताइए, अब जब गुड वाले पार्ट को बेचेंगे, ऑब्वियसली शायद ज्यादा में बिकेगी, कैपिटल गेन आएगा इसके ऊपर, कैसे निकालेंगे? जितना भी आपने बेचा that is your full value of consideration minus cost. इसको भी अगर आप बेचेंगे बाद में, हो सकता है कम में बेचें, हो सकता है कैपिटल लॉस हो जाए आपका, बट आएगा तो ना, ठीक है, इस पर भी कंप्यूटेशन करनी पड़ेगी। जितने का भी बेचा full value of consideration, good part के जितने का भी बेचा that is your full value of consideration. But the question is cost कितनी, इसकी कॉस्ट कितनी, दस रुपए, तो फिर इसकी कॉस्ट कितनी, इस पार्ट की कॉस्ट कितनी, क्योंकि वी अंडरस्टैंड कि दोनों की मिलाकर हमने दस रुपए का खरीदा था, इसको टेन रुपीज का खरीदा था। तो बस ये दोनों सेक्शंस ये जो इंसर्ट हुए हैं, बस हमें इतना ही बता रहे हैं कि हम इन दोनों की कॉस्ट कैसे निकालेंगे। और बहुत ज्यादा इजी बात बताई गई कि इन दोनों की कॉस्ट कैसे निकालेंगे। तो पहले इसके बारे में बताया गया, जो हमने सेग्रीगेट किया, किया ना पोर्टफोलियो, कि उसकी कॉस्ट कितनी आएगी। अब इतना तो देखिए बहुत लॉजिकल है, दोनों की मिलाकर कॉस्ट कितनी थी, टेन रुपीज। हमारा जो सेक्शन भी कहेगा कि बाद में अगर आप इन दोनों की कॉस्ट को अलग-अलग कर दोगे, बट दोनों की कॉस्ट को अगर ऐड करोगे तो टेन ही तो आएगा ना। तो हमने टेन रुपीज को ना प्रोपोर्शन करना है, बस सिंपल। तो टेन रुपीज का सिंपल सिंपल प्रोपोर्शन करना है। तो उसका तरीका बताया गया, इन्होंने कहा कि पहले बैड यूनिट का आप वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल किसी रेशियो में प्रोपोर्शन किया, फॉर एग्जाम्पल इसकी वैल्यू आ गई टू रुपीज, तो मुझे प्लीज बता दीजिए गुड यूनिट की जो ओरिजिनल यूनिट हमारी थी बाकी ए बी सी, उसकी वैल्यू कितनी बची? सर एट रुपीज। सिंपल है सर, ये तो मैथमेटिक्स है, ये तो बिल्कुल सिंपल है, क्योंकि टोटल कॉस्ट कितनी थी टेन, जब हमने इसकी टू रुपीज निकाल दी, निकाल ली है तो गुड वाले की कितनी बची? एट रुपीज। ठीक है, अगर इसकी फॉर एग्जांपल वन रुपीज आती तो कितनी बचती सर इसकी? नाइन। ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल इसकी थ्री आती तो इसकी कितनी बचती? सेवन। तो इसकी निकालनी तो बहुत आसान है सर, जो भी ऊपर वाला आए टोटल कॉस्ट में से ऊपर वाला माइनस कर दीजिएगा, इसकी कॉस्ट आ जाएगी। तो बैड वाला अगर दो रुपए का था सर, टोटल कॉस्ट दस की थी, टेन माइनस टू ये एट आ जाएगा। ठीक है, तो सर इसकी कॉस्ट कैसे निकलेगी? तो एक छोटा सा फॉर्मूला दे दिया है जो याद करने की भी जरूरत नहीं है, मैं सिंपल आपको समझा देता हूँ। ठीक है, वैसे तो मुझे लगता है शायद पूछेगा भी नहीं एग्जामिनर आपके लिए, बट स्टिल इन्होंने कहा कि इस बैड की वैल्यू निकालने के लिए प्रोपोर्शन कर करिए। कैसे प्रोपोर्शन करिए? इन्होंने कहा कि जब ये म्यूचुअल फंड कंपनी, जब ये म्यूचुअल फंड कंपनी इस पोर्टफोलियो को स्प्लिट कर रही है, जब सेग्रीगेट कर रही है, तो सेग्रीगेट करने से ठीक पहले, सेग्रीगेट करने से ठीक पहले इस पूरे पोर्टफोलियो की वैल्यू कितनी थी, ठीक है, जिसको हम कहते हैं नेट एसेट वैल्यू। तो इस पूरे पोर्टफोलियो की वैल्यू कितनी थी जस्ट बिफोर द सेग्रीगेशन, जो भी सेग्रीगेशन डेट थी उससे ठीक पहले इस टोटल की वैल्यू कितनी थी। तो लेट्स से इसकी वैल्यू एक्स थी। ठीक है सर, एक्स और वाई में मत समझाइए, वो मैथमेटिक्स हो जाती है। अरे कोई बात नहीं, नॉर्मल से ही बता रहा हूं मैं। अब क्या और क्या देखें, सेग्रीगेशन से ठीक पहले ये जो बैड वाली थी इसकी वैल्यू कितनी थी, इसकी नेट एसेट वैल्यू कितनी थी, बस उसी में प्रोपोर्शन कर, कर दीजिए। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल ये नेट एसेट वैल्यू अगर आएगा तो क्वेश्चन में गिवन होगा आपके, तो आपको कहीं से निकालनी वगैरह नहीं, आपको सिंपल प्रोपोर्शन करना है। ठीक है, तो मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूं। इन्होंने का, क्या कहा कि जो हमारी दस रुपए की कॉस्ट थी वो दोनों पार्ट्स में स्प्लिट करनी है। तो यहां पर आप दस रुपए को आप किसी प्रोपोर्शन से मल्टीप्लाई कर दीजिए जिससे बैड की वैल्यू आ जाए। कैसे करेंगे? इन्होंने कहा कि आपके ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी, हमने कहा सर टेन रुपीज थी। क्लियर है, ये टेन मैंने लिख लिया यहाँ पे टेन रुपीज थी। कहते हैं सर ये बस किसी एक फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आप प्रोपोर्शन कर दीजिए, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। ठीक है, न्यूमरेटर में क्या रखें, आप न्यूमरेटर में रखें कि सेग्रीगेशन से ठीक पहले जो आप पोर्टफोलियो को सेग्रीगेट कर रहे हैं, यानी कि डी की बातें कर रहा है ये, इसकी नेट असेट वैल्यू कितनी थी। तो net asset value of segregated portfolio की वैल्यू कितनी थी before segregation. Before segregation, before segregation मतलब जिस दिन स्प्लिट करा उससे ठीक पहले इसकी वैल्यू कितनी थी, और डिवाइड किससे करेंगे, NAV of total portfolio, total portfolio before segregation.
तो आपको इसकी वैल्यू मिल जाएगी। पक्का सबको समझ में आ गया? बिल्कुल सिंपल है। सिंपल क्या करा, इस टोटल में से डी की वैल्यू अलग करनी थी, तो सिंपल कर दिया हमने डी डिवाइडेड बाय टोटल, तो हमें प्रोपोर्शन मिल गया। तो NAV of segregated portfolio upon NAV of total portfolio, ये फ्रैक्शन आ गया, इसको अपनी कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, लेट से आपको एग्जाम में कैसे मिलेगा, अब मैंने थोड़ा थोड़ा समझ लेंगे ना सब लोग जैसे मैंने लिखा हुआ है, आ, ये समझ में आ रहा है? चलो मैं थोड़ा साफ साफ लिख दूं इसको। Cost of unit into NAV of segregated portfolio upon NAV of total portfolio. और ये हमें NAV कब देखनी है? Before segregation, just before segregation, ठीक है, बिफोर सेग्रीगेशन। तो लेट्स से आपको दिया होता कि NAV of segregated portfolio, NAV of segregated portfolio let's say rupees 3 है और टोटल पोर्टफोलियो की वैल्यू 30 है, तो आप सिंपल करते थ्री बाय थर्टी से फ्रैक्शन कर दीजिए, तो कितना आएगा? तो let's say cost of unit थी 10 रुपए into NAV of segregated portfolio 3 है divide by NAV of total portfolio 30 है, तो कर दीजिएगा 3 डिवाइडेड बाय 30 इंटू 10, तो 1 रुपीज आ जाएगा। तो इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास 1 रुपी। अब प्लीज मुझे बता दीजिए इसकी वैल्यू अगर बैड यूनिट की 1 रुपीज बची है तो गुड की कितनी वैल्यू बची है? गुड की वैल्यू बच गई सर 9। कैसे करेंगे? ओरिजिनल कॉस्ट 10 रुपए थी, माइनस जो ऊपर आया 1 रुपीज उससे माइनस कर दीजिए, ये 9 रुपीज हो जाएगा। बस इतनी बातें आपको करनी है साइड पॉकेटिंग में। सब लोग समझ गए? आप इसको नोट करना चाहें तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और नोट कर लीजिए। ठीक है, पढ़ा पढ़ा दूं एक बार बुक से आपको आपकी। ठीक है, चलिए मैं रीड करा देता हूँ, थ्योरी में दिया गया है। ठीक है, तो आप अगर इसको पढ़ेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, वहाँ पर आप टेक्निकल भाषा से प्लीज़ बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। मैं फिर भी एक बार पढ़ा देता हूँ आपको, लिखा यही है बातें। ठीक है, तो you can pause the video right here और इसको नोट कर लीजिए। चलिए मैं चेंज कर रहा हूँ, एक बार मैं पढ़ा देता हूँ आपको। लिखा हुआ है सेक्शन 49 2AG और 2AH दोनों इंसर्ट किए गए फाइनेंस एक्ट 2020 से। The cost of acquisition of a unit और units in the segregated portfolio, segregated मतलब बैड वाले की वैल्यू कितनी मानेंगे और जो ओरिजिनल बची थी मतलब गुड वाली उसकी वैल्यू कितनी मानेंगे। तो the cost of acquisition of the original units, original units मतलब सेग्रीगेट करने के बाद जो हमारी ओरिजिनल बची उसकी वैल्यू कितनी मानेंगे। तो दिस वाज बैड पोर्टफोलियो की वैल्यू और दिस वाज गुड की वैल्यू जो हमारे स्प्लिट हो गया था यूनिट।
चलो पहले मैं गुड की वैल्यू बता देता हूँ। गुड की वैल्यू सिंपल होगी, जितनी भी आपकी टोटल कॉस्ट थी पहले उसमें से जो बैड वाला था वो माइनस कर दीजिएगा। लिखा क्या है, the cost of acquisition of the original unit held by the unit holder in the main portfolio shall be deemed to have been reduced by the amount so arrived at under subsection 2AG। मतलब जो भी बैड की वैल्यू आई उसमें से रिड्यूस कर दीजिए, रिमेनिंग वैल्यू आपकी ये आ जाएगी। समझ में आ गया? सिंपल बातें हैं। यहाँ पर क्या लिखा होगा सर, यहाँ पर वो फ्रैक्शन की बातें लिखी होंगी। जो हमारी कॉस्ट है, जो हमारी कॉस्ट है उसको मल्टीप्लाई कीजिए एनएवी ऑफ सेग्रीगेट पोर्टफोलियो से अपॉन टोटल एनएवी से जस्ट बिफोर सेग्रीगेशन। तो ये बातें लिखी हुई हैं, मैं एक बार रीड कर रहा हूं। Cost of acquisition of the unit or units in the segregated portfolio shall be the amount which bears to the cost of acquisition of a unit or units held by the assessee in the total portfolio, the same proportion as the net asset value of the asset transferred to the segregated portfolio bears to the net asset value of the total portfolio immediately before the segregation of portfolio, immediately before the segregation of portfolio. Sir वो फॉर्मूला ही अच्छा है, ये तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, मैंने कहा था आप मत समझिए इसको, नॉर्मल आप फॉर्मूला लिख लीजिए। ठीक है, ये आप लिख लीजिएगा। ये अमेंडमेंट थी कैपिटल गेन में। ठीक है, तो these were the amendment of capital gain. एक बार रिवाइज करना चा-, कराना चाहूंगा जल्दी से दोबारा। कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स इस साल का 301। लैंड एंड बिल्डिंग के लिए क्या करेंगे, अगर 1/4/2001 से पुरानी है लैंड बिल्डिंग तो फेयर मार्केट वैल्यू हम लोग लेते थे वो लेंगे, but it should not be more than stamp value. ठीक है, और दूसरी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट सर 50C तो, तो याद हो गई क्योंकि 43CA में भी थी। पहले 5% तक का वेरिएशन अलाउड था, अब 10% तक का वेरिएशन अलाउड है। बस इतनी अमेंडमेंट है। और ये दोनों सेक्शन हैं, ये तो सर इंस्टीट्यूट ने दिए भी नहीं है तो शायद नहीं भी आएंगे, पर आ भी गए तो आप कर दीजिएगा इसको। ठीक है, नेक्स्ट अमेंडमेंट पर आ जाएं। ओके, IFOS। ठीक है, IFOS में मेनली ये एक अमेंडमेंट है, डोमेस्टिक कंपनी का डिविडेंड आप टैक्सेबल होता है, मैंने पहले भी बताया था। इसके बारे में कुछ थोड़ी और बातें समझेंगे, इंपॉर्टेंट है। अगेन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं इसके बारे में क्वेश्चन 100% आना चाहिए। ठीक है, 100% इसके बारे में क्वेश्चन आना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं IFOS। हम लोग जानते हैं कि फॉरेन कंपनी से जब डिविडेंड मिलता था वो तो टैक्सेबल होता था, ठीक है, उसमें तो कोई चेंज नहीं है। ठीक है, पहले भी टैक्सेबल था फॉरेन कंपनी का डिविडेंड, अभी भी टैक्सेबल है अंडर IFOS। डोमेस्टिक कंपनी का डिविडेंड एग्जेम्प्ट हुआ करता था, ठीक है, एग्जेम्प्ट होता, होता था बिकॉज इसके ऊपर कंपनी सीडीटी पे करती थी। ठीक है, फिर बाद में चेंजेस आए थे कि 10 लाख से ऊपर है तो अब टैक्सेबल हो जाएगा, बट नाउ वो 10 लाख की बातें भी खत्म हो गई हैं। आज अगर आपको डोमेस्टिक कंपनी से डिविडेंड मिलता है, जब डोमेस्टिक कंपनी से डिविडेंड मिलता है तो it is now fully taxable in the hands of share holder. Share holder के हाथों में टैक्सेबल होगा under IFOS, income from other sources. Dividend, एक चीज बिल्कुल याद रखिए, Dividend is always taxable under IFOS. तो मेरे पास कुछ शेयर्स हैं या आपके पास कुछ शेयर्स हैं और हमारे पास हमें कुछ डिविडेंड मिलता है फ्रॉम कंपनी, लेट्स से मेरे पास HDFC बैंक के शेयर्स हैं फॉर एग्जांपल, तो मुझे जब HDFC बैंक, अ, पैसे देता है तो उस केस में मुझे डिविडेंड इनकम टैक्सेबल होगी अंडर IFOS. मुझे बताइए अगर मैं एक स्टॉक ब्रोकर हूं, ठीक है, एग्जामिनर कंफ्यूज करेगा देखिए आपको, मैं एक स्टॉक ब्रोकर हूं, मेरा काम है शेयर्स बेचना खरीदना, ठीक है, I am a dealer of shares, और मुझे डिविडेंड मिलता है, तो ये इनकम कौन से हेड में टैक्सेबल होगी? IFOS. Dividend is always taxable under IFOS, ठीक है, चाहे whether I am a normal investor, whether I am a stock broker, मेरी इनकम हमेशा ये IFOS की हो, होती है। स्टॉक ब्रोकर का काम क्या है? शेयर्स खरीदना और बेचना, ठीक है, डिविडेंड अर्न करना नहीं था, बेचना था उसका, ठीक है। तो दैट इनकम इज PGBP, वो उसकी इनकम PGBP की होती है, बट उसको डिविडेंड अगर मिल जाता है इस बीच, दैट इनकम इज IFOS, वो IFOS की इनकम होगी। सो इतनी बात को हमेशा आपको पता होना चाहिए कि dividend is always for anyone, it is IFOS, whether you are a normal investor और you are a stock broker, ठीक है। तो now dividend is taxable in the hands of share holder. और जब हम डिविडेंड की बातें करते हैं, थोड़ा मैं डिटेल में बातें करूंगा अभी डिविडेंड की, ठीक है, अगले 5-10 मिनट थोड़ा डिटेल में बातें होंगी। तो जब हम डिविडेंड की बातें करते हैं तो इनकेस अगर आपको डीम्ड डिविडेंड भी मिलता है, ठीक है, डीम्ड डिविडेंड याद है ना, 222A, 222B, 222C, D और E, तो now these all are also taxable in the hands of share holder. पहले क्या होता था, A B C D के ऊपर CDT लग जाता था, ठीक है, तो but now it is taxable, सब कुछ CDT हट गया, now it is taxable in the hands of share holder. तो डीम्ड डिविडेंड भी आज आपके ऊपर टैक्सेबल है, ठीक है, क्लियर हो गया। लिखा हुआ है ओल्ड प्रोविजन और new provisions. Dividend from foreign company, foreign company में कोई चेंज नहीं था। ओल्ड प्रोविजन क्या कहता था, शेयर होल्डर के हाथों में टैक्सेबल है। नए प्रोविजन क्या कहते हैं, शेयर होल्डर के हाथों, मतलब नए प्रोविजन कुछ कहते ही नहीं है, सेम है, शेयर होल्डर के हाथों में ही टैक्सेबल हो जाएंगे। Dividend from domestic company, changes यहां पर हैं। पहले क्या होता था, it was exempt in the hands of share holder, up to rupees 10 lakh होता था, अब वो सब चीजें भूल जाइए, ठीक है। Now it is fully taxable in the hands of share holder. Dividend आज शेयर होल्डर के हाथों में पूरा का पूरा टैक्सेबल है, वेदर इट इज डिविडेंड, ठीक है, इंटरिम डिविडेंड हो, फाइनल डिविडेंड हो, टैक्सेबल है। इनफैक्ट डीम्ड डिविडेंड भी होगा तो भी टैक्सेबल है, इंक्लूडिंग डीम्ड डिविडेंड। अब डिविडेंड पहले एग्जेम्प्ट होता था 1034 में, अब 1034 तो रहा नहीं, ठीक है, तो now dividend is taxable. In fact मैंने आपको बताया था ना, म्यूचुअल फंड कंपनी से जब इनकम मिलती है दैट इज आल्सो टैक्सेबल। 1035 में वो एग्जेम्प्ट होती थी, 1035 भी नहीं रहा, वो भी टैक्सेबल ही होगी। कुछ और बातें, तो लिखा हुआ है any income by way of dividend received from a company, whether it is now domestic या foreign, it is taxable in the hands of shareholder at normal rates. Normal rate of tax होगा, कोई स्पेशल रेट नहीं है, नॉर्मल रेट। और जैसे इंडिविजुअल है तो नॉर्मल रेट क्या है, स्लैब रेट के हिसाब से हम टैक्सेबल करेंगे। पहले सीडीटी मिलता था, अब सीडीटी नहीं मिल-, अब सीडीटी के कंसेप्ट्स नहीं है। बट, बट इन केस, ये थोड़ा इसी साल के लिए है, इन केस किसी डोमेस्टिक कंपनी ने, किसी डोमेस्टिक कंपनी ने अपना डिविडेंड, ये चेंजेस कब से आए, ये चेंजेस आए हैं फर्स्ट अप्रैल 2020 से, 1/4/2020 से ये चेंजेस आ गए हैं। Now it is in the, uh, taxable in the hands of share holder. इससे पहले कंपनी सीडीटी देती थी, इससे पहले कंपनी सीडीटी देती थी और हमारे हाथों में वो एग्जेम्प्ट हुआ करता था। अब इमेजिन कीजिए किसी डोमेस्टिक कंपनी ने थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, पे नहीं किया, डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, वो मिल रहा है आपको अब, ठीक है। उस केस में क्या होगा, सिर्फ उस केस में हम टैक्सेबल नहीं करेंगे, ठीक है। अगर वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 या उससे पहले कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर कर चुकी है तो उसके ऊपर कंपनी सीडीटी देगी, that would be exempt in the hands of share holder, क्योंकि वो पहले डिक्लेयर हो चुका था, उस डेट से अमेंडमेंट आने से पहले डिक्लेयर हो गया था, ठीक है। इतनी बात याद रहेगी, अदरवाइज तो वैसे आना नहीं चाहिए अब तो। नाउ जैसे ही आपको अब डिविडेंड दिखाई देता है, ठीक है, नॉर्मल और कुछ भी बातें नहीं लिखी हुई, तो please make it taxable in the hands of share holder under IFOS. But ये बातें लिखी हुई हैं। However, dividend distributed by the domestic company before 1/4/2020 and received by the shareholder on or after 1/4/2020. अगर कंपनी ने इसको डिक्लेयर कर दिया था पहले ही 1/4/2020 से पहले, बट मिला आपको अभी है, तो उसके ऊपर 1154 एप्लीकेबल होगा। 1154 क्या होता था, सीडीटी का, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स का, तो उसके ऊपर हम पुराना लॉ मान लेंगे क्योंकि वो पहले डिक्लेयर हो गया था, ठीक है। अदरवाइज तो वैसे मुझे नहीं लगता कि ये क्लॉज पूछेगा examiner, but still you should know, ठीक है। नोट टू, नोट टू ना आपकी, मैंने यहां पर लिख दिया आपकी नॉलेज के लिए, एग्जाम में तो मुझे पता नहीं कि आपसे पूछा जाना चाहिए, but you should know this, ठीक है। मैं ऐसे समझाता हूं आपको, मुझे एक बात बताइए, let's say this is previous year 2021, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2020 और उसके बाद this is previous year 21-22, ठीक है, वो पुराना लॉ नहीं बता रहा हूं मैं कि वो वन फोर उसके ऊपर सीडीटी लगेगा, नहीं, सीडीटी वगैरह कोई प्रोविजन नहीं है। सीडीटी वाला तो प्रोविजन था कि अगर प्रीवियस ईयर 1920 होगा, 1920 में डिक्लेयर किया, बाद में मिला, तब सीडीटी वाला प्रोविजन था। मैंने तो यहाँ पे 1920 लिया ही नहीं है, ठीक है, यहाँ पर तो शेयर होल्डर के हाथों में टैक्सेबल वाला सिनेरियो में डिस्कस कर रहा हूँ। एक कंपनी है, let's say there is a company, कौन सी मानते हैं, okay, let's say Bharti Airtel. Bharti Airtel ने अपना फाइनल डिविडेंड, ठीक है, यू अंडरस्टैंड ना, इंटरिम डिविडेंड, फाइनल डिविडेंड, तो भारती एयरटेल ने अपना फाइनल डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया let's say on twentieth March 21 this year, पक्का ना, थर्टी फर्स्ट मार्च 21 तक इसी ईयर में आएगा। ट्वेंटियथ मार्च 21 को उन्होंने डिक्लेयर कर दिया। वो आपको रिसीव हुआ है, वो आपको रिसीव हुआ है let's say on second April 2021 को, दैट इज दिस ईयर, इस ईयर में वो रिसीव हुआ है। मुझे प्लीज बताइए, शेयर होल्डर के हाथों में टैक्सेबल है, वो तो क्वेश्चन ही नहीं है, ठीक है, शेयर होल्डर के हाथों में तो टैक्सेबल ही है पक्का, ठीक है। सर वो आपने बताया था सीडीटी लगे, अरे सीडीटी 1920 वाला ईयर था, वो ईयर नहीं लिया मैंने। शेयर होल्डर के हाथों में टैक्सेबल है। मेरा क्वेश्चन तो बस इतना सा है, इन विच ईयर, ठीक है, in the year of receipt, जिस ईयर में आपको ये पैसा रिसीव हुआ उस ईयर में, या जिस ईयर में कंपनी ने इसको डिक्लेयर किया था उस ईयर में, ठीक है। मैं देखिए बहुत ज्यादा डिटेल में जा रहा हूं इस समय। तो डिविडेंड के बारे में हम लोग जानते हैं, if it is a final dividend, final dividend becomes taxable in the hands of shareholder now in the year when it is declared. ठीक है, जब वो डिक्लेयर होता है तब वो टैक्सेबल होता है, शेयर होल्डर के हाथों में होगा no doubt, but in the year previous year 2021, sir हमें मिला नहीं, फाइनल डिविडेंड है, वो जैसे ही डिक्लेयर होता है हमारी वो इनकम बन जाती है। So this becomes our income in this year. ठीक है, बात समझ गए। But if I talk about, ठीक है, मैं थोड़ा डिटेल में जा रहा हूं, मुझे नहीं लगता आपसे इतना ज्यादा एग्जामिनर पूछेगा, बट स्टिल यू, मुझे लगता है कि मेरे स्टूडेंट्स को ये बातें पता होनी चाहिए। If it is interim dividend, इंटरिम डिविडेंड के बारे में हम लोग पढ़ते हैं जब वो रिसीव होता है तब वो टैक्सेबल होता है, जब वो रिसीव होता है तब वो टैक्सेबल होता है। ठीक है, समझ गए हैं, याद रहेगी ये बात। फाइनल डिविडेंड लिखा हुआ है मैंने, ये नोट टू में लिखी है ये बातें, ठीक है, अभी सिर्फ समझिएगा इससे। फाइनल डिविडेंड जब डिक्लेयर होता है then it becomes taxable, and interim dividend जब वो एक्चुअली रिसीव होता है देन इट बिकम्स टैक्सेबल। ठीक है, एक और स्टेप आगे चला जाऊं। इन केस डीम्ड डिविडेंड है, डीम्ड डिविडेंड है, डीम्ड डिविडेंड क्या होता है? Two twenty two A, two twenty two A, two twenty two B, C, D, E, याद है, भूल गए? ठीक है, थोड़ा थोड़ा याद करा देता हूँ। टू ट्वेंटी टू ए होता है जब कंपनी कैश में डिविडेंड ना देके अदर एसेट्स रिलीज करती है, तो उसको भी डीम्ड डिविडेंड माना गया। टू ट्वेंटी टू बी कंपनी ने दूसरी सिक्योरिटीज इशू कर दी, आपको डिबेंचर्स इशू कर दिए फ्री में। टू ट्वेंटी टू सी लिक्विडेशन के टाइम पर, two twenty two D reduction of capital पे कर दिया, two twenty two E private companies loan दे देती हैं। तो उस केस में जब भी वो इस जिस भी तरीके से डीम्ड डिविडेंड आ रहा है by two twenty two A B C D E, जैसे ही वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो टैक्सेबल हो जाएगा। जैसे ही कंपनी ने उसको डिस्ट्रीब्यूट करा वो तब टैक्सेबल हो जाता है डीम्ड डिविडेंड। क्या डीम्ड डिविडेंड तो आपको बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, बट फाइनल डिविडेंड और interim dividend you should know. Final dividend कब टैक्सेबल होता है? जैसे ही वो डिक्लेयर हुआ। इंटरिम डिविडेंड जैसे ही वो रिसीव हुआ, डीम्ड डिविडेंड जैसे वो डिस्ट्रीब्यूट, जैसे ही कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है इट बिकम्स टैक्सेबल। देखिए नोट टू, ठीक है, it is for your knowledge but important, this is something which is important, practically this is something which is very important. Final dividend is taxable in the year when it is declared, interim dividend is taxable in the year when it is received, ठीक है, पक्का। Deemed dividend is taxable in the year when it is so distributed. जैसे उसने टू ट्वेंटी टू ए में अदर एसेट्स, अदर एसेट्स, uh, डिस्ट्रीब्यूट करे, तो जैसी अदर एसेट्स उसने डिस्ट्रीब्यूट करे वो डिविडेंड बन जाता है, ठीक है, टैक्सेबल हो जाता है। Note three something which is very important. मैं बातें कर रहा था ना कि मुझे लग रहा है हंड्रेड परसेंट आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा और वो यहां से होगा, दिस इज इंपॉर्टेंट। अब देखिए जब हम IFOS पढ़ते हैं, ठीक है, गिने चुने चार सेक्शन होते हैं IFOS में, बताइए कौन कौन से? सर फिफ्टी सिक्स होता है, ठीक है, चार्जिंग सेक्शन फिफ्टी सिक्स वन, फिफ्टी सिक्स टू, फिफ्टी सेवन होता है, फिफ्टी एट होता है, फिफ्टी नाइन होता है, बस ये चार सेक्शन होते हैं, ठीक है। सिक्सटी से तो क्लबिंग शुरू हो जाता है। फिफ्टी सेवन क्या होता है? Deductions from IFOS, deductions from IFOS, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ डिडक्शंस दी जाती हैं, जैसे फैमिली पेंशन होती है, ठीक है, one third of such pension या fifteen thousand whichever is lower. बाकी के लिए हम बोलते हैं कि जो भी एक्सपेंस किए हैं हमने इस IFOS की इनकम अर्न करने के लिए, वो एक्सपेंस अलाउड होते हैं। तो प्लीज मुझे बताइएगा, लेट्स से, लेट्स से आपको डिविडेंड मिला, ठीक है, किसी भी डोमेस्टिक कंपनी ने आपको डिविडेंड दिया, ठीक है, समझिएगा, I am talking about section 57, क्योंकि यहाँ पर अमेंडमेंट आई है और ये मेजर अमेंडमेंट है। मेजर मतलब है तो बहुत छोटी सी अमेंडमेंट, बट इंपॉर्टेंट बहुत है। एक किसी भी डोमेस्टिक कंपनी ने लेट्स से आपको डिविडेंड दिया, लेट्स से फॉर एग्जांपल 100 रुपए का डिविडेंड, ठीक है, सिर्फ 100 रुपए का मान लेते हैं, 100 रुपए का आपको डिविडेंड मिला किसी शेयर के ऊपर। आपके बैंकर ने इसके ऊपर कलेक्शन चार्जेस 2 रुपीस के आपके एक्सपेंसेस हो गए और आपके पास कुल मिलाकर सिर्फ 98 रुपीस आते हैं। तो 2 रुपीस अलाउड होंगे 57 में, क्योंकि 57 में हम लोग क्या पढ़ते हैं सर, कोई भी इनकम जो आपके IFOS की इनकम को अर्न करने में होती है, रेवेन्यू नेचर की हो, ठीक है, वो अलाउड होती है, ठीक है, it should not be prohibited by law, illegal ना हो, तो ये अलाउड होती है। तो कलेक्शन एक्सपेंसेस वगैरह अलाउड होते हैं, इंटरेस्ट वगैरह होता है, हम लोग कलेक्शन चार्जेस वगैरह अलाउ करते हैं डिविडेंड के लिए, और इनफैक्ट वो म्यूचुअल फंड की इनकम के लिए भी, दोनों के लिए सेम प्रोविजन है। बोल दिया कि कोई भी एक्सपेंस अलाउ नहीं करेंगे हम लोग, कोई भी एक्सपेंस अलाउ नहीं करेंगे except interest expense, except interest, सिर्फ इंटरेस्ट एक्सपेंस अलाउड होगा डिविडेंड के लिए, म्यूचुअल फंड की इनकम के लिए, no other expense will be allowed except interest. Interest का मतलब एक्सपेंस क्या हो गया? फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी कंपनी के शेयर्स खरीद लिए, लेट्स से मैंने, अ, टाटा मोटर्स के शेयर्स खरीदे फॉर एग्जाम्पल 1 लाख रुपीस के। जब मैंने शेयर्स खरीदे तो मेरे पास ज्यादा पैसे नहीं थे, तो मैंने कहीं से उधार ले लिए पैसे, ठीक है, I have taken the money on loan and I have purchase shares. तो प्लीज बताइए, जिससे मैंने लोन लिया है उसको मैं इंटरेस्ट पे कर रहा हूँ, दैट इज माई एक्सपेंस, ठीक है। तो expense is an expense, expense, interest is an expense, that is allowed, ठीक है, उसको अलाउ करना पड़ेगा। तो इन्होंने कहा कि हम वो इंटरेस्ट अलाउ करेंगे, ठीक है, हम वो इंटरेस्ट अलाउ करेंगे, बट इसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई है, लिमिट लगा दी गई है। कितनी? जितना आपका डिविडेंड मिला है मैक्सिमम 20% ही हम इंटरेस्ट अलाउ करेंगे। This is an amendment and this is something which is important. एक बार दोबारा रिपीट करूं, dividend income you understand now it is taxable in the hands of shareholder. दूसरी बात, इसके ऊपर एक्सपेंस अलाउड है क्या? द आंसर इज नो, इसके ऊपर कोई भी एक्सपेंस अलाउड नहीं है एक्सेप्ट इंटरेस्ट एक्सपेंस, और that too restricted to 20% of the income which you are getting. Gross income जो आपको मिल रही है, ग्रॉस इनकम मतलब जो डिविडेंड की इनकम मिल रही है, after TDS, before TDS, before TDS, ठीक है, जो डिविडेंड की आपकी इनकम मिल रही है, फॉर एग्जांपल इसके ऊपर आपका 10% टीडीएस डिडक्ट होके 90 रुपीज मिले, तो 20% ऑफ 90 या 20% ऑफ 100, 20% ऑफ 100 ग्रॉस डिविडेंड की इनकम, ठीक है, इसका मैक्सिमम इंटरेस्ट आप इतना पे कर सकते हो। सर इससे ज्यादा इंटरेस्ट पे किया अलाउड नहीं है, ज्यादा अलाउड नहीं है, मैक्सिमम 20% अलाउड है। सर इससे कम किया, 20% से भी कम किया, कम में कोई दिक्कत नहीं है, मैक्सिमम रिस्ट्रिक्शन 20% लगा दिया गया, ठीक है। 20% रेट है, अ, क्या इंटरेस्ट रेट है या फिर जितना डिविडेंड मिला उसका 20%, जितना डिविडेंड मिला उसका 20%। मतलब मान लेते हैं कि हमने इंटरेस्ट पे करा है इसके ऊपर 30 रुपीज, 100 रुपीज का डिविडेंड मिला है, इंटरेस्ट पे किया 30 रुपीज, अलाउ है क्या 30 रुपीज? नहीं सर। मैक्सिमम कितना अलाउड है सर? जितना डिविडेंड हमें ग्रॉस मिला है उसका 20%, मतलब 20 रुपए ही अलाउड है, 30 रुपीज अलाउड नहीं है सर। वो जो 10 रुपीज का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट पे करा, करा तो करा, but that is not an expense allowable under section 57। 57 में हम उसको अलाउ नहीं करेंगे। सो फिर क्या होगा? कुछ नहीं होगा, डेड एक्सपेंस से लैप्स करा दो उसको, छोड़ दो, सिर्फ 20 रुपीज अलाउ करेंगे। समझ में आ गया? बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, मैंने क्वेश्चन भी दिया है इसका, आप लोग करेंगे, आप करेंगे वो क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट पेज पर होगा, हाँ ये आप लोग करेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है, कुछ आप करेंगे अभी, मैं यहां से पढ़ रहा हूं पहले इसमें। Section 57 which is related to deduction is also amended. While computing dividend income, a deduction on account of interest expense is allowed subject to maximum limit of 20% of the gross dividend income. Gross मतलब before TDS, ठीक है, क्योंकि डिविडेंड मिलता है टीडीएस भी कटेगा सेक्शन 194 में, टीडीएस के सेक्शन चैप्टर में बताऊंगा मैं अभी, नेक्स्ट चैप्टर में मैं टीडीएस लूंगा नेक्स्ट, uh, पार्ट में, तो वहां पर मैं बताऊंगा कि आज आपको डिविडेंड मिलता है तो टीडीएस भी डिडक्ट होता है, बट बिफोर टीडीएस जो आपकी इनकम है, ये ग्रॉस और नेट वाली बात अगर समझ में ना आए ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम टीडीएस में भी क्लियर कर लेंगे, बट मुझे लगता है पुरानी बातें आपको पता होगी ये वाली बात, ठीक है। 20% तक ही अलाउड होगा, no other expense apart from this interest is allowed, ठीक है। और ये सेम बातें, सेम बातें म्यूचुअल फंड, क्योंकि आज म्यूचुअल फंड की भी इनकम हो गई है, वो भी टैक्सेबल होती है in the hands of unit holder, और उसने भी अगर फॉर एग्जांपल मैंने म्यूचुअल फंड खरीदे हैं किस पैसों से, उधार के पैसे लेकर, ठीक है, I have taken this amount on loan, तो क्या उसका इंटरेस्ट अलाउड है? इंटरेस्ट अलाउड है सर, पर जितनी म्यूचुअल फंड की इनकम आ रही है उसका 20% मैक्सिमम, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट है ये बात। नोट 4 तो आप जानते हैं, dividend is always taxable under the head IFOS. Sir एक स्टॉक ब्रोकर की डिविडेंड इनकम होती है कौन से हेड में? IFOS, ठीक है। नोट 5 म्यूचुअल फंड के लिए भी, इनकम के लिए भी सेम कंसेप्ट रहेंगे। ये एग्जाम्पल आपके लिए बिल्कुल आपको करना है, मैं नहीं कराऊंगा इसको, ठीक है, मैं नहीं करा रहा हूं इसको, ये आपको करना है। आप अभी बिल्कुल, अभी मैं क्लास ना स्टॉप कर रहा हूँ, ठीक है, फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग अपनी डिडक्शंस और टीडीएस टीसीएस की बातें करेंगे, बट मैं चाहूंगा कि आप बिल्कुल इस क्लास के बाद ही, जस्ट बाद ही, मुश्किल से आपको एक मिनट भी नहीं लगेगा, आप ये एग्जाम्पल करेंगे आप, ठीक है, आप लोग कर लेंगे, मैं कराऊंगा तो बहुत ज़्यादा चाइल्डिश लगेगा, तो ये वाला आप लोग करेंगे, ठीक है, आपको करना है अच्छे से। क्लियर हो गया? और यहाँ पर कैपिटल गेन भी आ रहा है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ध्यान से टैक्स निकालना, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के ऊपर 20% टैक्स होता है, ठीक है।
और डिविडेंड इनकम के ऊपर कितना टैक्स होता है? नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स। हाँ जी, सेक्शन 56 में क्या अमेंडमेंट आएगी सर? वही 5% वाली बात आएगी। अगर हम कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदते थे कम प्राइस में, ठीक है, और अगर वो स्टैम्प वैल्यू से भी आ, कम है तो यहाँ पर हमारे पास IFOS में टैक्सेबल हो जाता था, बट अगर 5% का वेरिएशन होता था तो सर फिर वो अलाउड होता था। अब ये वेरिएशन 5% से कितना हो गया? 10%। तो इनफैक्ट 43 CA PGBP में किया था, 50C capital gain में, और यहाँ पर सेक्शन 56 सेम बातें कहता है, तीनों सेम बातें हैं। जहाँ पे वो 105% था वो 110% हो गया है, ठीक है। So these amendments were related to IFOS। अब हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे डिडक्शंस के बारे में। तो I believe ये सारी बातें आज समझ में आ गई हैं, कौन-कौन सी चीजें हमने डिस्कस करी आज। आज हमने चैप्टर डिस्कस किया PGBP से related amendment, capital gain and IFOS, ठीक है। अब तो थोड़ा सा बचा है डिडक्शंस, टीडीएस टीसीएस में थोड़ी थोड़ी अमेंडमेंट्स है, वो हम करेंगे डिस्कस नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much, bye and take care.